हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? अरे क्या बात, अभी तो मेरे आने से पहले ही आ गए। अच्छा, so good afternoon, good afternoon, very good. अरे बहुत बढ़िया, अरे गुड आफ्टरनून सर। अरे हो जाएगी वो ग्रुप ग्रुप में ऐड, टेंशन मत ले बेटा, ग्रुप में ऐड कर देंगे, कोई बात नहीं, हो जाएंगे। सो, चलो अब जैसे हम लोगों ने बात करी अबाउट CMSL, अब बात करने वाले हैं अबाउट सर ECIPL। हाँ ECIPL। Sir अब अगली बात बात पे आते हैं। ECIPL ये क्या है? ये तो IPL match जैसा लग रहा है थोड़ा थोड़ा। हाँ सर IPL शुरू होएगा ना? अरे IPL भी शुरू होगा और तुम्हारा ECIPL तो आज से शुरू हो भी चुका है। कह रहा ठीक है, अब अरे बस बता देंगे भाई, बता देंगे कि कैसे ज्वाइन होंगे ग्रुप में। माय बैच में जाओगे ना, वहां थोड़ा सा ऑप्शन मिलेगा, मिल जाएगा, मिल जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं आए तो कुछ नहीं समझ में आए तो पूछ लेना, ठीक है। अच्छा चलो अब वापस आ जाओ, इधर आ जाओ, पढ़ाई शुरू करते हैं। ECIPL यानी कि our subject name which stands over here for economic, commercial and intellectual property rights. क्या सर ये क्या है economic, commercial, intellectual property rights? देखो इकोनॉमी से क्या समझते हो आप लोगों ने सुना होगा बहुत बार मोदी साहब बात करते हैं ऐसे, मित्रों हमारे भारत देश में five trillion economy, five trillion economy. ये जब जब हम बोलते हैं कि हमारी इकोनॉमी साढ़े तीन ट्रिलियन डॉलर है, या हम लोग वेरी सून 2030 तक we are going to become 6.5 trillion economy, हम 5 ट्रिलियन डॉलर को क्रॉस कर जाएंगे, तो इसका मतलब क्या होता है? कुछ होता होगा ना यार, कुछ पर्पस होता होगा इसके पीछे। जब हमने बोल दिया कि इतने ट्रिलियन डॉलर की हमारी इकोनॉमी हो जाएगी, ये इकोनॉमी होती कैसी है? जीडीपी से। जीडीपी का मतलब पता है किसी को? जीडीपी, हाँ जीडीपी ऐसा कुछ सुना हो sir? GDP gross domestic production, production नहीं होता है एक तो, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है वो। अब जीडीपी है क्या? देखो हम सब लोगों ने, इंडिया में काम करने वाले हर एक इंसान ने, चाहे किसी भी मीन से, किसी भी मेथड से, जॉब करके, सर्विस करके, बिजनेस करके, किसी भी तरीके से जो पैसा कमाया उस सब को इकट्ठा कर दो, उन सब का टोटल, बस आसान शब्द में उन सब का टोटल। अब अगली बात पे लेके आता हूं, कह रहा अब एक और बात को समझते हैं। अभी क्या पढ़ना है? अभी हमने उसी इकोनॉमी के बारे में पढ़ना है। अच्छा एक बात बताओ, बहुत सारे बच्चों को ना ये शौक होगा कि सर हम ना कहीं बाहर जाएंगे, है ना, कहीं बाहर घूमने चलते हैं, इंडिया के बाहर जाने का शौक रखते हैं। अच्छा अगर ऐसा है तो एक बात बताओ, अब एक और बात करते हैं, सर मैं चाहता हूं इंडिया के बाहर कहां जाऊं? दुबई चले जाओ सर। ओके दुबई, दुबई जाता हूं। अब दुबई गया, मेरे पास तो जेब में पैसे हैं। गुड आफ्टरनून बेटा, वेरी गुड आफ्टरनून। तुम लोग देरी से क्यों आ रहे हो? ये मेरे पास तो सिक्के हैं थोड़े से, दस का है, बीस का है और पांच रुपए का भी है। ये कॉइन्स वहां चलने वाले हैं क्या? नहीं, आपके ये सिक्के नहीं चलने वाले यहाँ। सूरज तो तब से कह रहा है मैं भी न्यूयॉर्क जाऊंगा और तुम सबको भी ले जाऊंगा। अब अगर मैं दुबई जाऊंगा तो सर वहां इंडियन करेंसी नहीं चलेगी।
ओके, तो फिर क्या चलेगा वहां पर? फिर क्या चलेगा सर? वहां तो दुबई की करेंसी चलेगी ना। अच्छा, अगर ऐसे ही किसी फॉरेन किसी फॉरेनर को अगर इंडिया में बुला लिया हमने, ठीक है, अगर किसी फॉरेनर को हमने इंडिया में बुलाया तो इंडिया में आने के बाद मैं कहता हूं चलो एक इंसान है, वो कहां से, वो बाहर से आया, लेट अस से ऑस्ट्रेलिया या यूएस से आया है। अगर यूएस से आया है और इंडिया में आके अगर वो, जैसे आज क्या है, सैटरडे है, हाँ सर सैटरडे है, कूड़ी सैटरडे सैटरडे कर दी रहती है, सैटरडे आके वो जाता है शनि बाजार, शनि बाजार लगा होता है, वीकली मार्केट लगी होती है शनि बाजार, सुना होगा तुम लोगों ने। अब अगर वो शनि बाजार जाता है तो क्या वो शनि बाजार में अगर कुछ सामान खरीदता है, क्या वहां पर वो यूएस डॉलर दे सकता है? ना, वहां यूएस डॉलर नहीं देने पड़ेंगे, वहां तो ये वाले पैसे चलेंगे जो आपके पास हैं। हाँ, यहां इंडियन करेंसी चलेगी। अब वो इंडियन करेंसी कहां से लाएगा सर? वो चेंज करा लेते हैं ना यहां के। अच्छा अच्छा अच्छा, मतलब आप कहना चाह रहे हो वो ऑस्ट्रेलिया से आया, चलो मैं इसको थोड़ा सा और बदल देता हूं कि वो ऑस्ट्रेलिया से नहीं आया, वो यूएस से आया, वो आता है यूएसए से। अब इसके पास जो डॉलर हैं ये क्या कर सकता है, उस यूएसडी को इंडियन करेंसी में कन्वर्ट कराएगा। हाँ, तभी तो इंडिया में खर्चा कर पाएगा, हाँ, अदरवाइज कोई खर्चा नहीं कर पाएगा। ओके, इसी को तो फॉरेन एक्सचेंज कहते हैं। आपके पड़ोस में कुछ लोग रहते हैं, हैं वो क्या है, एक्सपोर्टर हैं जी, इंपोर्टर है, ये चाइना से माल मंगवाते हैं। कैसे मंगवा लेते हैं भाई, कैसे मंगवा लेते हैं, आने देते हैं हम लोग। अच्छा, और एक और चीज बताओ, बहुत सारे बच्चे कहते हैं, जैसे किसी ने बात करी, ये बच्चा कह रहा, सूरज कह रहा है कि न्यूयॉर्क चलते हैं सर। अब अगर हम लोग न्यूयॉर्क जाते हैं तो न्यूयॉर्क जाएंगे तो खर्चा भी होगा। अब अगर ये खर्चा होने वाला है तो इस खर्चे का ध्यान कौन रखेगा और कितना खर्चा कर सकता हूं? बहुत सारे आजकल मैंने देखा लोग क्या कर रहे हैं भाई, हनीमून पे जा रहे हैं मालदीव्स और वहां पे फोटो डाल देते हैं। हाँ सर, फोटो वोटो टैग करते हैं। यस, आपको टैग कर रहे हैं क्या? नहीं, मेरे को क्यों टैग करेगा यार, मेरे को क्या टैग करके अगला अपने अपने हनीमून पे गया। अब ऐसे ही अगर आप मालदीव जा रहे हो या आप कहीं भी किसी बिजनेस ट्रिप पे जा रहे हो, कोई इंसान मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए इंडिया के बाहर जा रहा है तो कितना खर्चा कर सकता है, कितना खर्चा कर सकता है? दस करोड़ रुपए कर दें, ढाई लाख यूएस डॉलर्स, उससे ज्यादा अगर करना है तो अप्रूवल चाहिए। कह रहे सर इसके अलावा अच्छा एक और चीज बताओ सर, ये सुनने में आता है कि अदानी ने इंडिया के बाहर कहीं पैसा लगाया है। हाँ, ऑस्ट्रेलिया में भी इनका बिजनेस है, ऐसे ही अंबानी का भी है, और मैंने तो ये भी सुना है कि बाबा रामदेव का बिजनेस भी इंडिया से बाहर है। तो ये बिजनेस इंडिया से बाहर कैसे जाता है? और ये भी बताओ कि भाई ये मैकडोनल्ड्स जो है ये इंडिया में कैसे आ गया? क्योंकि जैसे हम बाहर घूमने जाते हैं तो कोई बाहर से भी तो यहां आता है। जब इंडिया के लोग इंडिया के बाहर इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, ध्यान से देखना, जब Indian people if they are going to invest abroad किसी भी फॉरेन कंट्री में, तो क्या होगा? कह रहा सर इसे मैं कहता हूं ओवरसीज डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। अच्छा सर, अब ऐसे ही अगर मान लो इंडिया के बाहर की कोई कंपनी है जो इंडिया में आना चाहती है और यहां आके इन्वेस्ट करना चाहती है, तो मैं इसे कहता हूं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। इसे हम लोग क्या कहते हैं? एफडीआई। एफडीआई का नाम सुना है किसी ने? ये तो सुना होगा कभी, एफडीआई हुआ करती है हमारे देश में, एफडीआई आ रही है, बाहर से बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो यहाँ आ रही हैं और यहाँ के पैसे लगा रही हैं। फॉर एग्जाम्पल मैकडोनल्ड्स गए होगे कभी? हाँ, मैकडोनल्ड्स गए हैं। अच्छा, आप सबवे भी सुना होगा आपने, हाँ, केएफसी सुना होगा, हाँ। अच्छा सर एक और चीज, बुलेट ट्रेन का कॉन्सेप्ट आ रहा है इंडिया में, ये भी सुना होगा। तो बाहर से बहुत सारे ऐसे कॉर्पोरेट्स हैं जो इंडिया में आते हैं और यहाँ आके पैसे को इन्वेस्ट करते हैं। सर इसी फंडे को एफडीआई पर चलाते हैं? यस, इसी बात को एफडीआई पे भी कहते हैं। पहले बेटा मैं एक मिनट आपके साथ भी बैच ज्वाइन कर लूँ, पता चले वहाँ कुछ चल रहा हो और मुझे पता ही ना चले। देखो अब अगली बात को समझो। कह रहा सर ये ओवरसीज डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या हुई जो हमने इंडिया से बाहर करी, और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या हुई जो एक इनवर्ड है, जो कि एक इनकमिंग इन्वेस्टमेंट है जो हमारे लिए इंडिया में आ रही है। सर ये हम बाहर पैसा क्यों लगाएंगे? कह रहा है पिज्जा हट, पिज्जा हट भी है सर, हम बाहर पैसा क्यों लगाएंगे? स्विस बैंक में किसका पैसा लगा हुआ भाई? स्विस बैंक में किसका पैसा लगा हुआ है? स्विस बैंक देखा है तुम लोगों ने कभी? दिखाता हूं, आज दिखाता हूं। अब इसके अलावा ये सारी बातें होंगी फेमा में। अच्छा एक बात बताओ, मेरा एक दोस्त है वो ना सरकारी सरकारी नौकरी है उसकी, क्या वो इंडिया से बाहर से उसको कुछ पैसा आता है, एक्सेप्ट कर सकता है? इंडिया के बाहर से कोई इंसान उसको पैसा भेज रहा है, ले सकता है, हाँ या ना? एनी गवर्नमेंट एम्प्लॉय आई से इंडिया के बाहर से कोई फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव कर रहा है, क्या कर सकता है? या कोई ऐसा इंसान एक्सेप्ट कर सकता है जो अभी इलेक्शन लड़ने वाला है, जो इलेक्शन में आ रहा है और उसको बाहर इंडिया के बाहर से कुछ पैसा आ रहा है, तो क्या एक्सेप्ट कर सकता है? तिवारी जी कह रहे हैं हाँ ना, नो, नेवर नेवर एवर, ऐसा हो ही नहीं सकता। ये जो कंट्रीब्यूशन है सर ये रिसीव ही नहीं कर सकते आप, मना है। किसने मना किया? फिर से फेमा ने। अच्छा ऐसा क्या? हाँ। अच्छा अब एक बात और बताओ, देखो हमेशा से ही गवर्नमेंट कहती है कि भाई हम एक काम करते हैं, गवर्नमेंट चाहती है, अच्छा एक बात बताओ, हम लोग क्या कोशिश करेंगे कि हमारे एक्सपोर्ट ज्यादा हो या इंपोर्ट ज्यादा हो?
है ना। ये बताओ अब हमारे एक्सपोर्ट ज़्यादा होने चाहिए या हमारे इंपोर्ट ज़्यादा होने चाहिए? मतलब यहाँ से अगर इंडिया से बाहर मैं किसी फॉरेन कंट्री में अपनी गुड्स दे रहा हूँ या अपनी सर्विसेज दे रहा हूँ, मेरा ये ज़्यादा होना चाहिए या जो हमारा इंपोर्ट है वो ज़्यादा होना चाहिए? यहाँ से कुछ मेरे यहाँ पर इंपोर्ट हो रहा है, या ये ज़्यादा होना चाहिए? सर एक्सपोर्ट ज़्यादा होना चाहिए। क्यों सर? मेरे पास कल को अगर लोग पैसे मांगेंगे तो सर फॉरेक्स दूंगा ना, फॉरेन एक्सचेंज दूंगा। हाँ, हम सबसे ज़्यादा क्या एक्सपोर्ट कर रहे हैं, मंगा क्या रहे हैं, सबसे ज़्यादा मंगाते क्या हैं हम, इंपोर्ट क्या करते हैं, बताओ यार। अब हम बात करते हैं पहले कि हम इंपोर्ट सबसे ज़्यादा क्या कर रहे हैं और हम एक्सपोर्ट सबसे ज़्यादा क्या कर रहे हैं। कोई बच्चा बताएगा सर, अब फटाफट कोई बोल देगा कि सर हम ना चाइना से बहुत इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, चाइना से इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, क्या करते हैं चाइना से इंपोर्ट, क्या कर रहे हो इंपोर्ट सबसे ज्यादा? Sir oil I guess, petrol I guess, हाँ ठीक है। इंपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो सर हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत ज्यादा इंपोर्ट हो रहा है। इलेक्ट्रॉनिक्स, हाँ, अगर मैं बात करता हूं मोबाइल फोन की तो मेरे दोस्त अगर हम बात करें Vivo, Oppo, Poco, Vivo, one plus, I Q O O three, ये सारे के सारे एक ही कंपनी के हैं। क्या आप बात कर रहे हो, इन सब का मालिक एक है। हाँ, चाहे आप वीवो की बात करो, ओप्पो की बात करो, पोको की बात करो, वन प्लस की बात करो, सर I Q O O three की बात करो, इन सब का एक ही ओनर है, ओ बी बी के। ये क्या, कौन बनेगा करोड़पति? अरे नहीं, बी बी के नाम की एक कंपनी है। बात करूंगा इस बारे में आगे चल के, पर फिलहाल थोड़ा सा और समझते हैं। क्या ना सर, एक और फंडा समझो, इलेक्ट्रॉनिक्स मंगा रहे हैं हम। एक बच्चे ने बिल्कुल ठीक कहा कि सर हम पेट्रोल मंगवा रहे हैं, ठीक है, और क्या मंगवा रहे हैं सर, हम ज्वेलरी मंगवा लेते हैं बहुत बाहर से। अच्छा हाँ, ये सब चीजें तो हमारे यहां भाई आती ही रहती हैं, इंपोर्ट, ज्वेलरी, पेट्रोल। और अगर मैं बात करूं प्लास्टिक बहुत मंगवाते हैं यार, टॉप टेन आइटम्स में प्लास्टिक आता है। पेट्रोल की जगह मैं पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स लिख देता हूं क्योंकि पेट्रोल, डीजल ये सब भी तो आ रहा है। हाँ ठीक है, इसके अलावा हम प्लास्टिक मंगवा रहे हैं और हम हैवी मशीनरी मंगवा रहे हैं।
हैवी मशीनरी या हैवी ट्रांसपोर्ट इक्विपमेंट्स। अच्छा, जब अभी आपने देखा होगा उत्तराखंड में कोई एक कैलामिटी हो गई, एक एक्सीडेंट हो गया, पर हम सक्सेसफुली सब लोगों को बचा पाए, वेरी नाइस। अब उसके अंदर जो मशीनरी लगी तो कह रहा सर वो भी तो फॉरेन थी। हाँ, हमने ऐसी बहुत सारी मशीनरीज को इंपोर्ट किया है। अब मैं अगर बात करूं तो बेटा हम एक्सपोर्ट क्या करते हैं सर? इंडिया से हम बाहर बेचते क्या हैं? बहुत सारे लोगों को पता है, इंपोर्ट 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 करते रहते हो। हम बाहर क्या भेजते हैं सर? बाहर भेजते हैं गन। ओह <laughs> ये किसने कहा तुम लोगों को, किसने कहा तुम लोगों को कि हम गन भेजते हैं बाहर? नहीं यार, हाँ टनल वाली की बात कर रहा हूं मैं। देखो हम यहां से एक्सपोर्ट करते हैं लेदर, हम एक्सपोर्ट करते हैं टेक्सटाइल्स, हम बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं फार्मास्यूटिकल्स में, हम एक्सपोर्ट करते हैं पेट्रोल। क्या बात कर रहे हो सर, ये डेटा सही नहीं है आपका। पेट्रोल कहां से भेजना लग गए हम यार, पेट्रोल तो हमारे पास खुद नहीं है। पर बेटा हमारे पास बहुत बड़ी बड़ी रिफाइनरीज हैं, तो टॉप टेन आइटम्स में ये भी आता है। अच्छा ऐसा क्या? हाँ, फार्मा, कुछ डेयरी प्रोडक्ट्स, डेयरी का सामान, पेट्रोल, लेदर, ज्वेलरी। ऐसा क्या? ज्वेलरी, इलेक्ट्रॉनिक्स, पेट्रोल, प्लास्टिक, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपोर्ट होती हैं, ये सब बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होती हैं। अब चाहे इंपोर्ट करो या एक्सपोर्ट, पैसा किस में चाहिए? फॉरेन एक्सचेंज में। कह रहा ठीक है, अब आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, रुको, अब मैं आपको दिखाता हूँ एक दो websites which are very important. Sir एक मिनट इधर आ जाओ। हाँ जी लो आ जाते हैं इधर। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स की अगर मैं बात करूं, हमने कितना एक्सपोर्ट किया है, कितना इंपोर्ट किया है, ये सारा डेटा आपके सामने है। अच्छा ऐसा क्या? हाँ, हमारे फॉरेन एक्सचेंज अभी एज ऑफ now भाई 586 बिलियन डॉलर्स पे खड़े हैं। हमारा मर्चेंडाइज जो सर्विसेज का है कि हमने कितनी सर्विसेज और कितना मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट किया है, ओवरऑल इंपोर्ट एक्सपोर्ट हमारा कैसा चल रहा है, हमारी इन्वेस्टमेंट कैसी है, जीएसटी कलेक्शन कैसा है, हमारा आईपीपी, क्या करे जा रहे हो आप, ये हमारे को नहीं पता चल रहा है, अभी नहीं पता चल रहा है, कोई बात नहीं, आगे चल के मैं बता देता हूँ। ये वाला डेटा कुछ समझ में आ रहा है? देखो इधर आओ, यहां पे पता चल रहा है आपने कितना एक्सपोर्ट किया किस महीने में, हाँ, और कितना आप इंपोर्ट कर रहे हो। इधर आओ देखो, जनवरी 2022 का डेटा है, सिर्फ समझाने के लिए है, सिर्फ समझाने के लिए है कि जनवरी में हमने इतने बिलियन का एक्सपोर्ट किया और इतना इंपोर्ट, इतना हमारा लॉस है सर।
इस डेफिसिट में हम अभी हैं। डेफिसिट क्या होता है बेटा? जब हम एक्सपोर्ट कम कर पा रहे हैं और इंपोर्ट ज्यादा कर रहे हैं, that is known as trade deficit. अच्छा ऐसा, हाँ, उसी को हम डेफिसिट कहते हैं। अब फिलहाल थोड़ा सा और आगे लेकर चलता हूं, क्योंकि सर ये डेफिसिट वाली कहानी तो मैं बहुत बताऊंगा आपको हर एक तरीके से। ये किसने दिया? सब सरकारी डेटा है, सब सरकारी डेटा है, किसी और की वेबसाइट नहीं है ये। अभी एक और बात बताता हूं, चलो अब इसको छोड़ते हैं, वापस पढ़ाई पर आते हैं सर, क्योंकि पढ़ाई करनी जरूरी है। ये सब तो आपकी नॉलेज के लिए है, और पहले तो हमारे को बेसिक समझने हैं, बेसिक समझेंगे तभी तो आगे चलेंगे। कह रहा सर फिलहाल और आगे लेकर चलता हूं, तो ये वो सारे सब्जेक्ट्स हैं जिनके बारे में हमसे हमने बात करनी है। पर अभी क्या बात करनी है? अभी बात करनी है सिर्फ हर एक चैप्टर के बारे में थोड़ी थोड़ी सी। कह रहा सर ये क्या है? Foreign exchange management act, FEMA. देखो फॉरेन एक्सचेंज से डील करने के लिए, जैसे मैंने आपको बताया कि भाई हर एक जगह पर कोई ना कोई एक्ट तो होता है ना, तो यहां फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट से डील करने के लिए हमारे पास जो एक्ट है that is FEMA. तो सर फेमा ही है क्या? 1999 में जाके हमें याद आया कि ऐसा कोई एक्ट बनाना है। नहीं, इससे पहले फेरा हुआ करता था इन द ईयर 1973, चेंज हुआ, हमारे पास फेमा आ गया। अब फेमा क्या करता है, चाहे आप इंडिया से बाहर घूमने जा रहे हो, चाहे आप किसी तरीके से अपनी बिजनेस ट्रिप पे जा रहे हो, कल को तुम हनीमून पे जा रहे हो, तुम्हारी मर्जी है भाई, जैसे मर्जी बिजनेस ट्रिप पे जाओ, दुबई जाके आईफोन ले आओ, everything is governed by FEMA. अच्छा ऐसा क्या, हर एक जगह फेमा आएगा। आपने देखा होगा कि कोई क्रिकेटर है, वो क्या करता है, अगर क्रिकेट खेलने के दौरान पता चला कि उनको एक बहुत खतरनाक बीमारी हो गई है, ठीक है, अब उसके बाद उन्होंने ट्रीटमेंट कराया, इंडिया के बाहर गए, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इंडिया के बाहर जाते हैं, ट्रीटमेंट कराते हैं, ठीक होके वापस आ जाते हैं। हाँ, ऐसे बहुत सारे बच्चे इंडिया के बाहर पढ़ने जाते हैं, पढ़ते हैं, वापस आ जाते हैं, सर वहीं सेटल हो जाते हैं। आपके कोई ना कोई कजन वैसे भी होंगे। तो अब ये सब कैसे डील हो रहा है सर? अगेन फेमा, फेमा आपको ये सारी चीजें बताता है। अब एक चीज मैं और बताता हूं यहां पर, अगर आप किसी भी तरीके से मैनेजमेंट ऑफ फॉरेन एक्सचेंज कर रहे हो, that too into day to day business, या आप बाहर कोई प्रॉपर्टी खरीद लेते हो, चलो ये तो खैर आपको मैंने ऑलरेडी बताया कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हमारे कितने हैं और हमारे सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स कौन से हैं, वो ये रहे। अच्छा ऐसा क्या, अभी फिलहाल और आगे लेकर चलता हूं। सर एक बात बताओ, ये करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन क्या है और कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन क्या है? दो तरीके। सर फुल मोदी वाले हैं, हर हर मोदी, किसने कहा? नहीं, We are Indian. मैं भाई सीधी सी बात है, हम किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ नहीं होते, हम अपने देश के साथ होते हैं। भारत माता की जय। पॉलिटिक्स की बात हम लोग नहीं करते बेटा। अब देखो, अगर हम लोग बात करते हैं पहले चैप्टर की, मैं बात कर रहा था करंट अकाउंट की और कैपिटल अकाउंट की, जो हमारे डे टू डे अफेयर्स हैं, जिसमें हम लोग स्ट्रेट अवे क्या करते हैं सर, पेमेंट्स करते हैं in due course of business. अगर मान लो मैं आपको कहता हूं, जैसे अब डोमिनोज तो इंडिया के बाहर भी है और डोमिनोज इंडिया के अंदर भी है। अब इंडिया में इंडिया में पूरे बिजनेस को चलाने के लिए डोमिनोज ने बिजनेस को सेटअप करने के लिए शुरुआत में बहुत पैसा भेजा होगा। हाँ, शुरुआत में बहुत पैसा भेजा होगा। कह रहा पर सर बाद में अब ये पैसा जो भेज दिया बिजनेस सेटअप करने के लिए, समझ में आता है। अब बिजनेस को रूटीन में चलाने के लिए अगर कोई पैसा भेजा जा रहा है in due course of business, that is current account transaction. पर यही अगर कोई एसेट या लायबिलिटी के लिए भेज रहे हो तो कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन है। एसेट लायबिलिटी क्रिएट करो या ऑल्टर करो, आपकी मर्जी। दोनों ही सिनेरियो में क्या है, कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन। हम्म, अच्छा एक बात बताओ, अगर कोई एक बच्चा है वो अपने घर पे वो अपने घर पे कितना फॉरेन एक्सचेंज रख सकता है? आप अपने पास डॉलर रखना चाहते हो, कितना डॉलर आप अपने पास रख सकते हो? कोई एक बच्चा गेस करेगा? सर मैं यूएस डॉलर रखना चाहता हूं। जय श्री राम। चलो अब बताओ आप कितने यूएस डॉलर्स अपने पास अपने घर पे अपनी जेब में रख सकते हो, ये मुझे बता दो यार, बड़ा सिंपल सा फंडा है, ये तो आसान सी बात है। कोई बच्चा बताएगा? बता दो यार, कोई तो बता दो, थोड़ा सा ही बता दो। सर हजार, दो हजार, तीन हजार, पांच हजार, दस हजार, सर मतलब नहीं पता। दो हजार, दो हजार या पच्चीस सौ, इनमें से एक लिमिट है। ओके, ऐसा क्या? अच्छा अब मैं और बता देता हूं थोड़ा सा। अगर आप इंडिया से बाहर डोनेशन करने जाते हो, आप कहते हो भाई पैसा बड़ा हो गया सर, पैसा बहुत हो गया सर, इंडिया के बाहर डोनेशन करने जाएंगे और इंडिया के बाहर जो इंस्टीट्यूशन है वहां डोनेट करके आऊंगा। अच्छा ओके ठीक है, तो अगर आप चेयर वगैरह डोनेट कराते हो कहीं पर, किसी एजेंट को कमीशन दे आते हो, और अगर मान लेता हूं कि आप कहीं पर गिफ्ट दे आते हो, आपका कोई कजन बाहर रहता है, उसने राखी बांध दी आपको, उसने आपको राखी बांध दी, आपने गिफ्ट भेज दिया यहां से, कितने का गिफ्ट भेज सकते हो? क्या बात कर रहे हो सर, ये तो किसी भी बंदे को पता ही नहीं होता। ऐसे थोड़ी कंपनी सेक्रेटरी बन जाओगे यार, क्या तूफान आदमी बनना तुम्हारे को। अच्छा ऐसा क्या सर, आग लगा दी मैंने, आग लगा दी। <laughs> ऐसे आग मत लगाओ यार, ऐसे मत करो यार, आग मत लगाओ। अच्छा मुझे ये बताओ, चलो गिफ्ट भेजना है किसी को तो मैक्सिमम आप एक स्कीम पढ़ोगे मेरे साथ, एल आर एस स्कीम। दिखाता हूं ये एल आर एस स्कीम क्या होती है।
ये LRS scheme again that is given by the Reserve Bank of India. कह रहा सर देखो बात को समझो बेटा, इंस्टीट्यूट की जो किताबें हैं वो किताबें कहां से बन के आई हैं मैं ये तक बता दूंगा तुम्हारे को। As updated on six of April 2023 ये एलआरएस स्कीम आपके सामने है। अब आप इस एलआरएस स्कीम के अंदर लिमिट लगाई कितनी, दो लाख पचास हजार यूएस डॉलर्स, 80 से मल्टीप्लाई कर लो, सो है ना, दो इंच यार <laughs> तुम क्या वो भाई ठीक है, आप मैं एक इंडिविजुअल की बात कर रहा हूं, सेंट्रल गवर्नमेंट अलग चीजें हैं ना यार। अब आपने क्या कह सकते हो, दो लाख पचास हजार रुपए तक का खर्चा है, कह रहा सर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कर लो। एलआरएस स्कीम के अंदर आपको पता चलेगा कि बहुत सारी current account, capital account transactions ऐसी हैं जो हम कर सकते हैं जिसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। कह रहा पर लिमिट लगा दी कितनी, दो लाख पचास हजार। क्या काम नहीं कर सकते, ये ये हम नहीं कर सकते। किस किस पर्पस के लिए एलआरएस स्कीम को यूज किया जा सकता है, आपने कहा घूमने चलते हैं, दुबई चलते हैं, घूम आते हैं, ओ ठीक है बहुत बढ़िया, तो सर एलआरएस स्कीम का बेनिफिट उठाओ। आप गिफ्ट देना चाहते हो, बाहर एम्प्लॉयमेंट के लिए जा रहे हो, कोई क्लोज रिलेटिव्स आपके दूर रहते हैं, आपने वहां पैसा भेज दिया। जैसे मेरा एक कजन है, वो इंडिया के बाहर रहता है और इंडिया में अपने मम्मी पापा को पैसा भेजता है। स्क्रीन नहीं दिख रही अच्छे से, क्या बात कर रहे हो बेटा, ऐसे कैसे? थोड़ी सी लाइट जरूर हो सकती है पर ऐसा थोड़ी होगा बेटा। स्क्रीन नहीं दिख रही है आप लोगों को अच्छे से क्या? मेरे को बताओ एक बार जल्दी से। ब्राइटनेस थोड़ी सी कम कर दूं, ओके ठीक है, कोई बात नहीं, ब्राइटनेस अभी कम करा देते हैं। और बताओ, ब्राइटनेस अभी कम करा देते हैं बेटा। बाकी बच्चों का क्या कहना है? अच्छा, अब इन सब पर्पसेस के लिए स्क्रीन की ब्राइटनेस थोड़ी सी कम कर सकते हैं। बच्चे कह रहे हैं कि वो थोड़ी सी नज़र कम आ रही है हमारे को, कोई बात नहीं बेटा, एक मिनट रुको, अभी करा देते हैं। ओके, अब देखो चेक है, अब अब चेक करो, सही है, अब बेटर हो जानी चाहिए। यस, अब ठीक है। डार्क मोड ऑन कर लूं, अंधेरा हो जाएगा यहाँ पे, लाइटें वाइटें बंद कर दो सर, अंधेरा हो जाएगा एकदम। अच्छा, अब जैसे हम लोगों ने बात भी करी about LRS scheme, LRS scheme है क्या? रेमिटेंस की ध्यान रखना दो लाख पचास हजार यूएस डॉलर्स यहाँ तक खर्चा हो रहा है, चाहे कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन से है, चाहे आपकी करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन से है। कह रहा सर कोई दिक्कत ही नहीं है, नो प्रॉब्लम, एक नंबर सर, है ना। अब अगली बात पे लेकर चलता हूं, अगली बात बताता हूं। अब ये तो इंटरेस्टिंग लग रहा होगा यार। अब बहुत लोगों ने यह भी बताया कि अगर आप इंडिया में पैसा लेकर आए तो क्या आप इंडिया में पैसे को खर्च करोगे और जो भी पैसा आप यहां से कमाओगे उस पैसे को वापस ले जाओगे या उस पैसे को अपने पास रखोगे?
ये बताओ सर, अगर आपके पास इंडिया में से आपने पैसा कमाया और वो पैसे को आपको वापस ले जाओगे, डोमिनोज पैसा कमा रहा है भाई, बिंदास पैसा कमा रहा है इंडिया से, अब एक बात बताओ, क्या वो पैसा वापस ले जा सकता है या सारा पैसा यहीं वापस लगाना पड़ेगा? ले जा सकता होगा वापस, ले जा सकता होगा वापस। I mean what's the big deal, क्या दिक्कत है सर, ले जाएगा वापस। अच्छा, रिपैट्रिएशन और नॉन रिपैट्रिएशन बेसिस दो तरीके हैं। अगर आपने इंडिया से पैसा कमाया, कितना आप ले जा सकते हो, कितना नहीं ले जा सकते हो, फेमा कहता है भाई ये मैं बताऊंगा, तुम नहीं बताओगे। अच्छा ऐसा भी है, हाँ हाँ। अब ऐसे ही अगर आपने देखा होगा कि कोई बच्चा क्या करता है, इंडिया के बाहर अपनी फीस भरता है। हाँ, इंडिया के बाहर फीस भरता है, तो वो क्या होता है, कह रहे सर अगेन एलआरएस सिस्टम्स को यूज किया जाता है। कोई कहता है मैं पढ़ने चला गया जी बाहर स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में, अगर आप एक कंपनी सेक्रेटरी हो तो आपको बहुत सारे मौके मिलने वाले हैं इंडिया के बाहर जाने की। हाँ क्या बात कर रहे हो, हाँ जी हाँ, आपको बहुत सारे चांसेस मिलने वाले हैं। इवन शायद दो थोड़े से एग्जामिनेशंस क्रैक करने के बाद आप कंपनी सेक्रेटरी जैसे इंडिया में हो तो यूके में भी बन सकते हो। अगली बात पे आता हूं, अगली बात पे आता हूं। थोड़ा थोड़ा बेसिक समझ में आया होगा फेमा क्या है। हाँ, अब बात करते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की। Sir foreign direct investment, yes, कि हमारे देश में जो पैसा बाहर से आता है सर उसके क्या तरीके हैं, कौन कौन सी ऐसी जगहें हैं जो अलाउड हैं, जहां पैसा ले आना अलाउड है। अब अगर कोई इंडिया के बाहर का बंदा है और वो इंडिया में इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, इंडिया में पैसे लगाना चाहता है, तो मुझे एक चीज बता दो, सिंपल सा फंडा सर, क्या अगर चलो पहले क्या थे मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप, उनकी बात कर लेते हैं, ये यूएस में रहते हैं और इंडिया में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, क्या कर सकते हैं सर बताओ, कर सकते हैं क्या? क्या ये जो भाई साहब है इन्होंने कहा कि मैं तो इंडिया में पैसा लगाना चाहता हूं, मेरा इंडिया में पैसा लगवा दो, तुम कंपनी सेक्रेटरी हो, पैसा लगवा दो यार इनके, लगा सकते हैं क्या? डीवैल्यूएशन से, अरे रीवैल्यूएशन से, डीवैल्यूएशन से, ये क्या चीजें हैं भाई? चलो ठीक है, मैं अलग बताता हूं। यहां पर इन्होंने पैसा जो लगाना है वो लगाना है रियल एस्टेट में। कह रहे हैं यार प्रॉपर्टी बड़ी महंगी हो रही है, वो खरीद लेता हूं, एग्रीकल्चर में लगवा दो, या बहुत बार कह रहा है पीडब्ल्यू बड़ा शानदार काम कर रहा है, पीडब्ल्यू में लगवा दो। अगर ये इन्वेस्ट करना चाहें तो कर सकते हैं क्या? हाँ सर कर सकते हैं। दो रास्ते हैं। पहला होता है ऑटोमेटिक रूट। सर एक बच्चे को मैंने बोला कि ये ऑटो रूट है, कह रहा ऑटो रूट मतलब सर ऑटो में बैठ के पैसे लेके आएंगे। अरे नहीं यार, नहीं यार, नहीं, ऑटो में बैठ के पैसे लेकर नहीं आना है। दैट मींस ऑटोमेटिक रूट का मतलब होता है कि सर आपके पास आपके पास किसी की परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, स्ट्रेट अवे सीधा जाओ और पैसा इन्वेस्ट कर दो, ठीक है। और कुछ होते हैं अप्रूवल रूट्स, जहां पर आपको परमिशन लेनी पड़ती है, आपको पहले अप्रूवल लेकर आना पड़ेगा तो ही आप इन्वेस्ट कर पाओगे। सर जैसे कि अगर थोड़े से एग्जांपल्स में देना शुरू करूं।
न्यूज़पेपर है तो वहां पर 26% तक एफडीआई अलाउड है। कोई टेरेस्ट्रियल ब्रॉडकास्टिंग है, न्यूज़ या करंट अफेयर टीवी चैनल है, 49% अलाउड है। केबल नेटवर्क में पैसा लगा रहे हो 100% अलाउड है। मोबाइल टीवी में पैसा लगा रहे हो 100% अलाउड है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं बेटा, अप्रूवल या तो फिर ऑटोमेटिक या तो अप्रूवल रूट। इसके अलावा अगर आप टी सेक्टर में चाय, coffee, rubber plantation, olive tree plantation, इनमें पैसा लगाओ 100% तो कोई दिक्कत नहीं है। कोयले में पैसा लगा दो, कोयले में, हाँ कोयले में पैसा लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। कह रहे सर इसके अलावा पेट्रोलियम नेचुरल गैस में 100% एफडीआई अलाउड है, that too under the automatic route. किसमें कितने पैसे लगाए जा सकते हैं इस बारे में बात होगी अंडर फेमा। फेमा अकेला नहीं है, सात भाई हैं ये। कितने भाई हैं? सात भाई हैं, और सात के साथ इकट्ठे आते हैं। और अगर ये सात के साथ इकट्ठे आ गए तो मेरे दोस्त 100 में से 60 नंबर का पेपर यही ले जाएंगे, कम से कम 40 का यही लेकर जाएंगे, 60 के भी हो सकते हैं। इतने खतरनाक हैं। हाँ, अभी फिलहाल और आगे लेकर चलता हूं। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि ये एफडीआई होता क्या है। अब कह रहे सर पहली बात तो पैसा कौन लगा सकता है, एंट्री रूट्स क्या है, दो बताए मैंने, एक ऑटोमेटिक है और एक क्या है गवर्नमेंट रूट, यानी कि जिसको हम अप्रूवल रूट भी कहते हैं। ठीक है सर। अब कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पैसे लगा सकते हो और कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जहां स्ट्रेट अवे मना है। कोई आया कह रहा है सर मेरे पैसे ना रेलवे में लगा दो, मैं कहा रेलवे हमारे यहाँ प्राइवेट नहीं है। कह रहा सर आर्मी वाली साइड डिफेंस में लगा लो मेरा पैसा। मैंने कहा ये प्रोहिबिटेड सेक्टर्स है, तुम यहाँ पैसे नहीं लगा सकते हो। अच्छा, तो कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां मना है और कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां पर स्ट्रेट अवे पैसे लगा सकते हो सर, कोई मना नहीं है। ठीक है, अगर कहीं पर पैसे लगाने भी जाते हो तो फिर ये देखा जाएगा कि आप पैसे कैसे ला रहे हो सर, सोना चांदी ला रहे हो या सोना चांदी चमनप्राश लेके आ गए हो, देखा जाएगा ना कि कैसे पैसे लाए हो। अब आगे बात करते हैं ओडीआई यानी कि ओवरसीज। सर दिसंबर 2024 में बोथ मॉड्यूल के लिए रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा? अभी तो सो फार अगर मैं बात करूं अभी तो टाइम है, अभी आप रजिस्टर करते हो तो आपको जून अटेम्प्ट मिलेगा, उसके बाद एक और डेडलाइन स्टार्ट होगी जब दिसंबर के लिए दोनों ओपन होंगे। We will keep you posted, tension मतलब बता दूंगा मैं। अब ओडीआई की अगर मैं बात करता हूं, ओडीआई की अगर मैं बात करता हूं तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अब क्या हो रहा है, कह रहे सर आप एक इंडियन कंपनी हो, मैं कहा ठीक है, आउटसाइड इंडिया पैसा लगाना है, क्या पैसा लगाया हुआ है? बहुत लोगों ने लगाया हुआ है आउटसाइड इंडिया पैसा, बहुत लोगों ने।
अब ये पैसा कैसे लगाओगे? आपकी कंपनी ने कहा चलो लेट्स एक्सपैंड आवर बिजनेस, है ना, हमारा बिजनेस एक्सपैंड करते हैं और हम हम चाइना में भी जाएंगे बिजनेस, वहां पे एक सब्सिडरी खोलेंगे। सब्सिडरी समझते हो क्या होती है? या होली ऑन सब्सिडरी, या एक जॉइंट वेंचर यूरोप में खोलेंगे, एक चाइना में खोलेंगे, एक लंदन में खोलेंगे। सर ये इंडिया के बाहर जो आप पैसा लगाने के लिए जा रहे हो, ये सिस्टम कैसे काम करेगा? बेटा बताया तो अभी नहीं एग्जैक्टली याद, डेट्स बता दूंगा, बता दूंगा, टेंशन मत लो यार, टेंशन मत लो। अच्छा अब सर ये फंडा क्या है, इंडिया के बाहर जब मुझे पैसा लगाना है तो मैं कैसे लगा सकता हूं? ऑनलाइन लगा सकता हूं क्या? अच्छा एक बात बताओ, चलो एक चीज और बताओ, एक और चीज बताओ सर, अगर मुझे गूगल कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो ये हो सकता है क्या? गूगल में, टेस्ला में, और कोई है? सर अमेजॉन कंपनी के शेयर खरीदने हैं, अमेजॉन कंपनी के शेयर खरीदने हैं तो सर वो खरीद सकता हूं क्या? सर वो इंडिया में कहां है? इंडिया के बाहर है ना, इंडिया के बाहर है। मैं इंडिया के बाहर ही तो पैसा लगाने की बात कर रहा हूं। आप इस तरीके से कि भाई अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए आपने कहा कहीं ना कहीं तो बंदा जाता ही है, हाँ तो ये खरीद सकते हैं, कैसे, है ना, कैसे खरीद सकते हैं सर? पता नहीं, पर उसे ओडीआई कहते हैं। बिजनेसेस की रिक्वायरमेंट है आज के टाइम पे। अगर हम देखें यार, बाबा रामदेव की कंपनी का नाम सुना है मैंने, पतंजलि, वो एक्सपैंड करते जा रहे हैं, इंडिया के बाहर पहुंच गए हैं। देखो बात को समझो, ओवरसीज इन्वेस्टमेंट का मतलब है financial commitment of investment by a person in India. कहां पे कर रहा है? ओवरसीज, यानी कि सात समुंदर पार, मैं तेरे पीछे पीछे आ गई, हाँ कुछ वैसा ही। और अकॉर्डिंगली क्योंकि मार्केट बहुत बड़ा है सर, अगर प्रॉफिट लोगों को नहीं चाहिए होता तो अमेजॉन फ्लिप अमेजॉन सॉरी फ्लिपकार्ट तो अपना ही है, तो अमेजॉन आपके यहाँ इंडिया में नहीं आता। ये जितनी फॉरेन कंपनियां आप देखते हो वो इंडिया में नहीं आती। ऐसा क्या? वो अपने यहाँ बैठे होते हैं, बिंदास चला रहे होते, क्या दिक्कत है, आराम से चल तो रहा है बिजनेस। बिजनेस ग्लोबली बहुत बड़ा है और इसीलिए आप भी एक्सपैंड कर रहे हो, आप भी आगे जा रहे हो। ऐसा क्या पीडब्ल्यू इंटरनेशनल हो चुका है यार, गल्फ कंट्री में आ चुके हैं हम, कमाल कर रहे हो तुम लोग। हैं ओडीआई बताऊंगा कैसे, क्या तरीका है, किस तरीके से हमने इन्वेस्ट किया। अच्छा एक बात बताऊं, आपको पता है मुकेश अंबानी सर जो हैं, उनके एक भाई हैं अनिल अंबानी। हाँ हमने सुना है, उसमें कौन सी बड़ी बात है, हमारे को पता है। अच्छा आपको पता है कि उनके एक ब्रदर हैं अनिल अंबानी, उन्होंने चाइना के किसी बैंक से लोन लिया था। सर क्या बात कर रहे हो, लोन तो यहीं मिल जाता है, यहीं से ले लो ना, क्या दिक्कत है। अच्छा अच्छा अच्छा, अगर मैं कहता हूं चलो मैं हूं, मेरे को इंडिया से लोन, मतलब इंडियन बैंक से लोन नहीं लेना, मैंने क्या करा, मैंने कहा बैंक ऑफ अमेरिका को पकड़ा।
बैंक ऑफ अमेरिका को पकड़ा और मैंने उसको बोला, मैं कहा तू मेरे को लोन दे दे, क्या ये हो सकता है सर? क्या ये हो सकता है? हाँ, लोन मिल सकता है। क्या ये नहीं, लोन की बात ठीक है, पर क्या ये एक्सटर्नली किसी फॉरेन कंट्री में जाके उसके बैंक को अप्रोच करके क्या वहां से लोन ले सकता हूं? ये बताओ मेरे को पहले। बताओ यार, ऐसा कुछ सुना होगा जिसे हम कहते हैं एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग। एक्सटर्नल है, कमर्शियल है, यानी कि कमर्शियल पर्पस के लिए है, और वो बोरोइंग भी है। बिल्कुल ऐसा हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि पैसा कौन ले रहा है, कहाँ से ले रहा है। देखो, one year, five year, ten year, इतने मैच्योरिटी पीरियड का आपके पास टाइम होता है, डिपेंडिंग अपॉन कितने टाइम के लिए आपको पैसा चाहिए और किस पर्पस के लिए है ना, किस पर्पस के लिए आपको पैसा। सर मैं बाहर क्यों जाऊंगा यार, मुझे डॉलर में पैसे देने पड़ेंगे। नहीं नहीं, देखो अब अगर मैं कहता हूं आपको आज के टाइम पे one dollar is equal to eighty rupees, ठीक है, मोटा मोटा हिसाब लगाना, मैंने एक इंसान से दस हजार डॉलर ले लिए, ठीक है, आज मेरे को कितने पैसे मिलेंगे सर? आज आपको पैसे मिल जाएंगे ज्यादा से ज्यादा इसके आठ लाख रुपए, ठीक है। और मेरी पूरी प्रेडिक्शन है, मेरे को पूरा, या तो मेरा बिजनेस इंटरनेशनल लेवल पर है और मुझे चाहिए ही फॉरेक्स, तो ये मेरे को डॉलर देगा, कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर मैं कहता हूं भाई आने वाले टाइम में मुझे पूरा भरोसा है कि one dollar will be equal to fifty rupees, हाँ अगर ऐसा हो जाता है और मुझे पता है कि आने वाले टाइम में इंडियन रुपीस की जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ेगी, तो सर जो पैसा मैंने यहां पे दस हजार डॉलर लिया जिसके बदले में मुझे कितना पैसा मिला, आठ लाख, वापस कितना पड़े, करना पड़ेगा, सिर्फ पांच lakh. This is due to the foreign currency fluctuation. पर जिन भी लोगों की अगर मैं बात करूं, अगर उन्हें पैसा चाहिए, और पैसा भी कैसा चाहिए, ऐसा वैसा नहीं, तगड़ा पैसा चाहिए, तगड़ा पैसा चाहिए सर। पर पैसा अगर आपको इंटरनेशनली आप एमएनसी हो तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे लोन भी यूएस डॉलर्स में ही लिया जाएगा। इंडियन करेंसी का क्या करोगे आप, फिर एक्सचेंज करवाओगे, एक्सचेंज कमीशंस, एक्सचेंज बोरोविंग्स, बहुत सारी चीजों का और भी ध्यान रखना पड़ेगा। कह रहा अब अगली बात पे आता हूं सर, कह रहा ये सब भी होता है। हाँ, अब ये ईसीबी दिलवाएगा कौन? अच्छा बताओ मेरे को, ईसीबी दिलवाएगा कौन? ईसीबी लेकर कौन आएगा, दिलवाएगा कौन, प्रोसेस बताएगा कौन? बता दो यार, जल्दी से बता दो कौन दिलवाएगा।
कौन दिलवाएगा एक ईसीबी मित्रा? कंपनी सेक्रेटरी ईसीबी कैसे लाओगे ईसीबी भाई? मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा। अच्छा अब एक चीज और बताता हूं, हमारी ना हर बार हम लोग हमेशा से, जैसे आप लोगों ने बताया, हम लोग हमेशा से कोशिश करते हैं कि हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं वो इंक्रीज हों और इंपोर्ट्स कम से कम हों। भाई अपन ज़्यादा से ज़्यादा माल बेचें और इंपोर्ट को कम से कम रखें, ठीक है। अब इसके लिए गवर्नमेंट बहुत हमेशा से कोशिश करती है कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा हम भाई ऑफर्स ऐसे दें ताकि वो ताकि वो एक्सपोर्ट करने पे आए। अब एक्सपोर्ट करने के लिए, एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है, अपनी ट्रेड पॉलिसीज को लेकर आती है। अच्छा ट्रेड पॉलिसी, हाँ ऐसी ही एक पॉलिसी है जिसे कहते हैं फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, हर पांच साल के लिए बनाई जाती है। आओ अच्छा चलो एक और चीज आप लोगों को बता देता हूं, आओ कभी ये ओपन करके देखते हैं। सॉरी सॉरी अगर आप बच्चों को नहीं पता तो ये भी बता देता हूं कि भाई अमेंडमेंट्स कैसे चेक की जाती हैं। ये आपकी आईसीएसआई की वेबसाइट है, आपको नई वाली फॉरेन ट्रेड पॉलिसी भी अभी दिखाता हूं यार, आए हो तो। ये आपका न्यू सिलेबस है और आपका उसके बाद है study material, executive programme, executive programme, और उसके बाद सर हम आ जाते हैं ECIPL। इसके अंदर अभी एज ऑफ now दिसंबर के लिए ये अमेंडमेंट भी है। सर अमेंडमेंट हम लोग कैसे करेंगे? अरे तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये है आपकी फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, आओ फटाफट से आपको दिखाता हूं। ये हमारी फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है जिसको गवर्नमेंट ने फिर से बनाया और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को लेकर हमारे को बहुत सारी बातें बताई। इन्होंने नए नए एक्सपोर्ट हब बनाए, नई नई चीजें बनाई एक्सपोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए। ये तक बोला कि भाई देखो हमारी पॉलिसी है, हम एक्सपोर्ट्स को और बढ़ाना चाहते हैं, री इंजीनियरिंग ऑटोमेशन। अच्छा ऐसा कुछ सुना है न्यूज में, टाउन्स ऑफ एक्सपोर्ट एक्सेलेंस, ऐसा कुछ सुना है? इकोनॉमिक्स में पढ़ा था ये। अच्छा ऐसा पढ़ा था ऐसा कुछ, सही बताओ। Towns of export excellence TEE, हमारी एक स्कीम आई है जो गवर्नमेंट ने निकाली। फिर से उन्होंने एक स्कीम निकाली स्कॉमेट पॉलिसी, ताकि हमारा ई कॉमर्स और ज्यादा बढ़े। कह रहा सर उसके बाद फिर एक और चीज आई हमारी EPCG schemes, ये गवर्नमेंट ने फिर से निकाली ताकि हम और ज्यादा बेटर काम कर पाए। एडवांस ऑथराइजेशन, मर्केंटाइल ट्रेड, ऐसा कुछ पढ़ा है तुम लोगों ने? क्या बात कर रहे हो यार, ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स में बहुत अच्छी बात है, अगर पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर याद है तो और अच्छी बात है, नहीं याद तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि सास भी कभी बहू थी और मैं उन्हीं की तरह था जिनको याद नहीं होता। <laughs> ऐसा क्या सर? हाँ, अब यही है वो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो हर बार सरकार बनाती है, सो that क्या हो सर, आपके फॉरेन ट्रेड्स और बेहतर और बेहतर होते जाए।
अब गवर्नमेंट क्या करती है, हमेशा से इसको फॉर्मुलेट किया जाता है for a period of five years. जैसे अभी हमारे पास है 2015 से 2020 वाली जो आप अभी पढ़ रहे हो, it was extended for a period of time. नई पॉलिसी आएगी तो फिर से ये अमेंडमेंट आ जाएगा। अगर भूल गए तो कोई बड़ी बात नहीं है यार, कोई टेंशन वाली बात भी नहीं है। मैं भी तो भूल गया जो मैंने ट्वेल्थ में पढ़ा था, मुझे कौन सा याद है अपनी ट्वेल्थ क्लास का, मुझे बस इतना याद है कि इकोनॉमिक्स नाम की एक चीज़ होती है, है हाँ, इकोनॉमिक्स नाम से हम लोग कुछ पढ़ते हैं, मेरे को भी नहीं याद मैंने ट्वेल्थ क्लास में क्या पढ़ा था, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। अच्छा, अब ऐसे एक फॉरेन ट्रेड पॉलिसी होती है, गवर्नमेंट बनाती है, सो that हम लोग, अच्छा एक चीज और, एक मिनट, मैंने क्या सोचा, मैंने कहा यार हम चाइना से बड़ा इंपोर्ट कर रहे हैं तो मैं ना चाइना में एक्सपोर्ट करता हूं, मैं चाइना में एक्सपोर्ट करने लगा। मैंने कहा हमारे गुलाब जामुन बड़े फेमस हैं, गुलाब जामुन है, अभी क्लास के बाद मंगवाऊंगा। अब मैं ये एक्सपोर्ट करना चाहता हूं गुलाब जामुन। मैंने कहा अरे यार इनको भी तो पता चले गुलाब जामुन कितने टेस्टी होते हैं। अब ये गुलाब जामुन जो मैं एक्सपोर्ट करना चाहता हूं, क्या वो गुलाब जामुन, सर सिंपल सा फंडा, क्या वो गुलाब जामुन जो मैं एक्सपोर्ट करना चाहता हूं कर सकता हूं कि नहीं? सर बेचना चाहता हूं मैं, क्या दिक्कत है, गुलाब जामुन बेच देंगे, है ना, बेचना चाहता हूं मैं, क्या करें, गुलाब जामुन बेच देंगे sir. Study of economy, macro micro, इतना भी नहीं भूला हूं <laughs> मजे ले रहा है। अगर आपको कभी भी कुछ एक्सपोर्ट करना है या चाइना से कुछ इंपोर्ट करना है, उसके लिए आपको अपना इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड या फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस भी बोलते हैं बहुत सारे लोग, आईईसी कोड भी बोलते हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड बोल लो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट नंबर बोल लो, उसका रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। अब बहुत सारे लोग भी ऐसे हैं। अच्छा एक और चीज, एक मिनट, एक और चीज बताता हूं। जैसे यार मैं एक जगह पे काम करता था, इट वॉज लॉन्ग बैक, अभी बात को समझो, इधर आओ, बात को समझो। वो बंदा क्या कर रहा है, वो बंदा इंडिया के बाहर से रॉ मटेरियल मंगवा रहा है। अच्छा, रॉ मटेरियल मंगवा रहा है इंडिया के बाहर से, और कंपनी का नाम है ए बी सी। ए बी सी मतलब अक्कड़ बक्कड़ बम्बे, वो क्या दिक्कत है। और यहां से इसने कहीं से भी, लेटर सपोज मैं कहता हूं चाइना से एक रॉ मटेरियल मंगवाया और उसके बाद उसने मैन्युफैक्चर करा और मैन्युफैक्चर करके उसे यूएसए में बेच दिया। ऐसा हो सकता है, बिल्कुल लोग कर रहे हैं ऐसा। और जानी मानी इंडिया में सेकंड नंबर पे वो कंपनी आती है। ओ ऐसा, हाँ जी हाँ। अब सर, अब अगर आप कभी भी कुछ भी मैन्युफैक्चर करके क्या करते हो, एक्सपोर्ट करते हो, तो आपको पता है जितने भी टैक्सेस आपके ऊपर लग रहे हैं, चाहे डायरेक्ट वे में इनडायरेक्ट वे में, सरकार सारे माफ कर देती है, माफ कर देती है सब। अगर आपने टैक्सेस भरे भी हैं वो आपको वापस कर देंगे कि ये लो भाई साहब पैसे वापस पकड़ो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है।
क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, as a part of export promotion आप कह सकते हैं काइंड ऑफ स्कीम। इसे हम ड्यूटी ड्रॉबैक भी पढ़ते हैं, कभी कस्टम पढ़ोगे, कस्टम कभी क्या यहीं पढ़ोगे यार, जीएसटी कस्टम तो वैसे ही बच्चों को थोड़ा सा आसान लगता है यहाँ वाले। अगर आप देखोगे तो ये सरकार सारी ड्यूटीज जितने आपके प्रोडक्ट पे लग रही हैं सारी की सारी आपको वापस कर देंगी। अच्छा, अब अगली बात पे आओ, अगली बात पे चलते हैं सर, अगले फंडे पर आते हैं। अब ये क्या है? स्पेशल इकोनॉमिक जोन। ये है जैसे हमारे पास स्पेशल चाइल्ड। गवर्नमेंट चाहती है कि कुछ पर्टिकुलर एरियाज को या कुछ पर्टिकुलर सेक्टर्स को जो बिजनेस के अंदर आते हैं उनको प्रमोट किया जाए। अच्छा, तो गवर्नमेंट ने क्या किया? गवर्नमेंट ने एस ई जी जोन्स बना दिए, जिसे मैं कहता हूं स्पेशल जोन्स। अब सर मान लो अगर आप स्पेशल जोन में काम करने के लिए चले गए तो सरकार क्या करेगी, आपको बहुत सारे बेनिफिट्स प्रोवाइड करेगी। मे भी हो सकता है आपको सस्ते रेट्स पर फाइनेंस मिल जाए, लोन मिल जाए, हो सकता है बिजली सस्ते रेट पर मिल जाए, हो सकता है उस एरिया को डेवलप करके आपको दे दें। जितने भी ऐसे एस ई जी जोन हैं, कह रहे सर वो कहां मिलेंगे? मैंने कहा बताता हूं, सरकारी वेबसाइट अभी इनकी चल नहीं रही है, वरना भी दिखाता आपको। तो अब दो दो चीजें आती हैं एस ई जी के लिए, या तो सरकार ने जो जोन्स बनाए हैं सर वहां चले जाओ, नहीं तो अगर मैं कहूं कि ये सॉर्ट ऑफ इंडिया का मैप है तो इस पोर्शन पे हमारा एस ई जी है और इसे कहते हैं डी टी ए, यानी कि D T A stands for domestic tariff area. ये वैसे कस्टम में भी पढ़ोगे आप, जी हाँ आप ये कस्टम में भी पढ़ोगे। और S E Z stands for special economic zone. आप ये मान लेना सीधा सीधा कि एस ई जी जो है वो इंडिया के बाहर की चीज है सर, इंडिया की है ही नहीं। ऐसा क्या, अगर किसी ने डीटीए से एसईजी में माल बेच दिया या इधर से इधर हो गया तो वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के डेफिनेशन में आ जाएगा। ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करता, ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करता, कॉम्प्लेक्स नहीं, कॉम्प्लेन की जरूरत है हमारे को, कॉम्प्लेन नहीं तुम्हारे को पीडब्ल्यू की जरूरत है। अब बात को समझते हैं, अगली बात पर लेकर आता हूं, अगले फंडे को समझाता हूं, थोड़ा आसान करता हूं चीजों को। फॉरेन कंट्रीब्यूशन क्या है सर? फॉरेन कंट्रीब्यूशन का मतलब होता है इंडिया के बाहर से आपके पास पैसा आना। पीछे आपने सुना होगा कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, इसका नाम सुना है ईडी का, सुना है बड़ी जगह छापे मार देते हैं ये लोग। हाँ सर ऐसा सुना तो है कुछ, ईडी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, हाँ ऐसा कुछ सुना होगा, कहीं रेड पड़ी है ईडी की, ईडी के यहाँ पे किसी ने ऐसा काम कर दिया। हाँ बट ये ईडी है क्या, कहां से आया है? फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट में आता है ईडी। जी हाँ ईडी।
अब अगर कोई इंसान इंडिया के बाहर से, कोई भी फॉरेन कंट्री से, कोई फॉरेन गवर्नमेंट या कोई फॉरेन इंस्टीट्यूशन किसी भी तरीके का कोई कंट्रीब्यूशन इंडियन सिटीजन को देना चाहते हैं, कह रहे सर तो वो अलाउड नहीं है, इट इज नॉट अलाउड. अगर आप एक सरकारी ऑफिस में काम करते हैं, या मैं कहता हूं कि सर आपको कोई टाइटल ऑफर हो रहा है इंडिया के बाहर से ना, आप इलेक्शन लड़ने जा रहे हो, आपको फॉरेन कंट्रीब्यूशन मिल रहा है ना, बिल्कुल भी नहीं, कतई स्ट्रेट अवे मना है। कह रहे ऐसे बहुत सारे तरीके हैं, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जहां पर सर मना कर दिया जाएगा साफ साफ, और आपको कह देंगे बाहर से पैसा एक्सेप्ट मत करना। अच्छा एक चीज बताओ मेरे को, आप लोगों को पता होगा बहुत सारे लोग हैं यार इंडिया से पैसा लेके भाग गए हैं, हैं? हाँ हाँ, sorry, prevention of money laundering. अच्छा एक बात बताओ, किसी को ये पता है कि ब्लैक मनी क्या होता है, व्हाइट मनी क्या होता है? सर ब्लैक मनी वही पड़े पड़े नोट गंदा हो जाता है, व्हाइट मनी फिर उसको साबुन से धो देते हैं, <laughs> है ना। सबको फेमा ही रेगुलेट करता है। सात भाई हैं ये, खत्म हो गए अब फिलहाल, अब आठवें पे आ गए हम, सात भाई खत्म हो गए अभी फिलहाल। एक बात बताओ, ये मुझे ये बताओ, क्या आपको पता है कि काला पैसा क्या होता है, सफेद पैसा क्या होता है? सर काला पैसा और सफेद पैसा, हाँ, व्हाइट मनी ब्लैक मनी, ऐसा कुछ सुना है, ऐसा कुछ देखा है आपने क्या? ऐसा कुछ देखा है? नहीं। तो तरीका क्या है, कैसे काले पैसे को, ब्लैक मनी को व्हाइट में कन्वर्ट कैसे किया जाता है? तरीका होता है ना कि ब्लैक मनी को अगर आप व्हाइट में कन्वर्ट कर देते हो तो उसे कहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। किसी ने एक मूवी देखी है, किसी बच्चे ने देखी हो, Shivaji the boss? Shivaji the boss, Rajinikanth sir के एक मूवी आई थी, अनएथिकल मनी और money earned from the illegal sources is black money. आसान शब्दों में कि अगर आपने काला काम करके, अच्छा देखो सर ब्लैक मनी तो हर एक तरीके से होता है, अगर हमने कोई ऐसा काम किया, दुकानदार ने माल बेच दिया, उसका बिल नहीं काटा, कैश में, कैश में परचेज करी, कैश में सेल कर दी, है ना, कैश में सेल कर दी, कह रहा सर कोई दिक्कत ही नहीं है। आपने वो मूवी देखी Hera Pheri, hello train train Kabira speaking, Devi Prasad के बच्चे तेरी पोती रिंकू मेरे कब्जे में है, किडनैपिंग से पैसा कमा रहा है, क्या इनकम टैक्स रिटर्न भरेगा इसकी? नहीं भर सकता भाई। ठीक है, आपने अगर किडनैपिंग से पैसा कमा लिया, या फिर मैं अगर कहता हूं जैसे बहुत सारे लोग बिजनेस कैसा करते हैं, स्नैचिंग वाला, जीआईजीएल की क्लास पता नहीं तुम लोगों ने देखा नहीं। अब देखिए पल्लवी जी, पल्लवी जी क्लास में देख लेंगे, तुम भी क्लास में देख लो यार। अभी बात को एक और समझते हैं। कह रहा फंडा बड़ा सिंपल सा है कि अगर मान लो कोई इंसान है जिसका बिजनेस क्या है, जो ऐसे वो चेन वेन छीन के फोन छीन के नहीं भाग जाते, वैसे वाले लोग हैं, स्नैचिंग का बिजनेस है भाई का। अब वो इंसान जो इलीगल सोर्स से पैसा कमा रहा है, क्या क्या वो जो इलीगल सोर्स से पैसा कमा रहा है कि कोई ड्रग ट्रैफिकिंग करके पैसा कमा रहा है, तो अब वो क्या करेगा सर, उस पैसे को उसे व्हाइट में कन्वर्ट करना है। ये थोड़ी है यार काला पैसा है तो जाके उसको कुछ भी कर लेगा, उसको गाड़ी खरीदनी है, क्या कहता है, कह रहा है बस कल आ रहा हूं बोरी भर के पैसा दे देंगे। सरकार ने तो मना कर दिया दो लाख से ऊपर कैश रिसीव ही नहीं करेंगे। हाँ ये तो बात है। कह रहा अब एक और फंडे को ऐसे ही समझते हैं। अगर आपने मूवी देखी होगी शिवाजी द बॉस, तो उसमें भी कुछ ऐसा ही हुआ था। आप में से किसी का कभी फोन चोरी हुआ है? चलो पहले ये बताओ, किसी का फोन चोरी हुआ है? पहले किसी का फोन चोरी हुआ हो या किसी की बाइक चोरी हो गई हो, ऐसा कुछ देखने को मिला हो? सर फोन वोन चोरी हो जाते हैं, बाइक चोरी हो जाती है, मतलब कहना क्या चाहते हो? देखो मैं मानता हूं कि अगर मेरा फोन चोरी हो गया तो सबसे पहले चोर क्या करेगा उसमें से? चोर सर सबसे पहले तो आपके फोन में से सारा डेटा डिलीट कर देगा, ठीक है, और दूर दराज कहीं बहुत दूर ले जाके उसे, मैं कहता हूं कि अगर मैं दिल्ली में रहता हूं तो वो ले जाएगा उसे कम से कम भी पाँच सौ हज़ार किलोमीटर दूर, बिहार के भी कहीं आगे ले जाएगा, कोलकाता में ले जाएगा, ठीक है, या बिहार में ले जाएगा। अब वहां पर ले जाने के बाद वो क्या करेगा सर, वहां पर ले जाने के बाद डेटा डिलीट हो गया, सिम फेंक दी उसने आपकी, अब आप क्या करोगे, सोर्स वाला डिलीट हो गया और घुमा के लाके हो सकता है वापस दिल्ली में भेज दे। अच्छा, तो उसने यहां से एक फ़ोन चोरी करा, वो उस फोन को लेकर जाता है कहीं बहुत दूर, घुमा कर लाता है, सारा डेटा डिलीट करता है और वापस मोबाइल किसी और कंपनी की सिम खरीद के फिर वापस से ही बाजार में बेच देता है। हाँ हाँ, तो बस यही तो काम होता है यार, यही तो होती है ब्लैक मनी। ब्लैक मनी में कैसा होता है देखो, अगर किसी भी इंसान के पास काला पैसा है तो वो सबसे पहले क्या करता है, कह रहा सर उस इंसान के पास अगर ब्लैक मनी है, ओ मुझे नहीं लगता ये शायद स्क्रीन आपको दिख रही है, स्क्रीन दिख रही है बेटा? नहीं दिख रही है सर, कोई बात नहीं, अभी उसको छोटा कर देते हैं फिर नजर आएगी ये। अभी अगर हम लोग बात करें तो तरीका कैसे होता है, काम कैसे करता है ये काला पैसा, काम कैसे करता है, तरीका क्या है? देखो सबसे पहले ये आपके पास है, मैं कहता हूं ब्लैक मनी, ये है काला पैसा। अब ये काले पैसे को सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। हाँ, काले पैसे को छोटे छोटे पार्ट्स में, अगर किसी के पास दो करोड़ रुपए हैं वो दो करोड़ नहीं रखेगा, वो उसको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। हाँ, अब उसने छोटे छोटे पार्ट्स में अगर डिवाइड कर दिया, उसके बाद वो क्या कहता है, इसे कहते हैं प्लेसमेंट, उसके बाद लेयरिंग और उसके बाद इंटीग्रेशन। यहां पे हो सकता है थोड़ी सी चीजें कम पता चले, मैं एक और स्टेप आपको बताता हूं which is again very common. एक इंसान के पास ब्लैक मनी है इंडिया के अंदर, ये शायद आप मूवी से भी रिलेट कर पाओ। ब्लैक मनी में क्या है, लगभग उसके पास 200 करोड़ रुपए हैं। वो क्या करता है, इस पैसे को इंडिया के बाहर भेजता है हवाला के थ्रू, किसी अपने जितने भी फॉरेन सोर्सेज हैं उनके पास, उन सारे के सारे फॉरेन सोर्सेज के पास इसने मनी ट्रांसफर कर दिया स्मॉल अमाउंट्स में, ठीक है। अब इन फॉरेन सोर्सेज के पास पहुंच गया। अब ये इंसान जिसका ये सारा का सारा पैसा है, ये वापस आ जाता है इंडिया में और इंडिया में आके एक ट्रस्ट बनाता है और अपने ये सारे फॉरेन सोर्सेज को बोलता है कि मेरे ट्रस्ट के अंदर पैसा डोनेट कर दो। हो गया ना काला पैसा सारा का सारा सफेद। हाँ, ये तो हो गया। अगर किसी के पास पांच लाख रुपए हैं तो वो क्या करेगा, घर में चार मेंबर है, चारों के अकाउंट में एक एक लाख रुपए डाल देगा, हो गया काला पैसा सफेद। हाँ, पर सरकार कह रही है ना, मुझे इन लोग ये जो दस बीस हजार रुपए हैं, कह रहे हैं सरकार कह रही है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है अगर कोई इंसान हर महीने ये काम कर रहा है, कोई इंसान पूरे साल में बीस पचास करोड़ रुपए, सर वो अगर वो ब्लैक से व्हाइट कर देता है तो दिक्कत है। प्रॉब्लम इतनी क्यों है ब्लैक मनी से? ब्लैक मनी से इतनी प्रॉब्लम इसीलिए है सर क्योंकि काला पैसा धीरे धीरे खा जाता है। है ऐसा क्या? अगर आपने वो वाली मूवी देखी है, क्या कहते हैं उसको, रॉकी भाई, के जी एफ टू, तो वो कहता है पैसा बहुत है मेरे पास, देश का कर्जा चुकाना हो तो बोलो। वो कह रहा है मैडम इसका ट्रस्ट है जिससे हर एक मिनिस्टर के पास पैसा जाता है, ऐसा उसने मूवी में बताया। तो that means the total complete system उस मूवी के अंदर पूरे का पूरा सिस्टम उसने खरीद रखा था। ओ कह रहा सर खतरनाक, वो कह रहा हर एक चीज खरीद रखी है मैंने, इतनी मनी लॉन्ड्रिंग, इतनी मनी लॉन्ड्रिंग ट्रस्ट के मीडियम से, कह रहा सर बहुत ज्यादा, हर एक बंदा, हर एक मिनिस्टर, हर एक चीज वहां पर इन्वॉल्व दिखाई गई थी। कह रहा अच्छा, अब बात को समझते हैं। कह रहा ये क्या हुआ, काला पैसा सफेद हो गया, अब इसके पास क्या आ जाता है, व्हाइट मनी। बहुत सारे लोगों ने और बहुत सारे तरीके अपनाए, जैसे कि क्या करते हैं, ज्वेलर के पास गए, ये दिखा दिया कि हमने सोना बेचा है, ठीक है, पकड़े जाएंगे सर, पकड़े जाएंगे, सूनर और लेटर एक ना एक दिन पकड़े जाएंगे।
क्या हुआ सर, ये सारा पैसा ब्लैक मनी का क्या हो गया, व्हाइट हो गया। मैंने बताया तो किसी के पास दो लाख रुपए, पचास पचास हजार रुपए करके घर में चारों बंदों ने डिवाइड कर लिए, अपने अपने अकाउंट्स में डाल दिए, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। कैश डिपॉजिट तो वैसे भी सर आपको बताएंगे कि दस लाख रुपए सेविंग्स अकाउंट तक है तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। कह रहा अब फिलहाल और आगे चलते हैं। तो सर हम ये पढ़ेंगे, मतलब ये आ, काला पैसा सफेद कैसे होता है, ना ना ये नहीं पढ़ेंगे, ये पढ़ेंगे कि भाई काला पैसा सफेद नहीं करना होता। पहली बात तो काला पैसा कमाना ही नहीं है जिंदगी में, ये पढ़ेंगे। और ये पढ़ेंगे अगर किसी ने ऐसा कर दिया और हम अगर वो पकड़ा जाएगा तो क्या क्या होगा, मनी लॉन्ड्रिंग से प्रॉब्लम क्या है, मनी लॉन्ड्रिंग होती कैसे है, उसके मेथड क्या क्या हैं, तरीके क्या क्या हैं, ओ और मनी लॉन्ड्रिंग का क्या गलत इंपैक्ट है। वो कहते हैं ना कि अगर आपने अपने घर में जाके बात करोगे तो घर वाले कहेंगे अरे बेटा बुरी कमाई का बुरा नतीजा होता है, एक ना एक दिन जो गलत कमाई होती है ना वो निकल ही जाती है। कहाँ निकल जाती है? इफेक्ट्स। अगर ब्लैक मनी देश में हो गई और बहुत ज्यादा हो गई तो सर बड़ी ज्यादा दिक्कत होने वाली है। कह रहा एक और बात को समझाता हूं। अच्छा आप लोग क्या किसी को जानते हो ऐसे फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स? अरे यार नहीं, पहले मेरे को एक और चीज दिखानी थी आप लोगों को। इतने सारे डॉक्यूमेंट्स मैं लेकर आया हूं तुम्हारे लिए, इनको जानते हो? ये इंडिया में वैसे एफडीआई है जो मुझे थोड़ा सा पहले दिखाना था, बट मैं पढ़ाते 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 थोड़ा आगे चला गया। एफडीआई रूट्स, गवर्नमेंट रूट्स, ये हमारे यहाँ एफडीआई इनफ्लो है कि कौन से महीने में कितना पैसा हम एफडीआई के थ्रू हमारे इंडिया में आ रहा है। 2013 से ये डेटा है सर, ठीक है, 2022 में ये डेटा आप देखो, 2023 का अभी नहीं पब्लिश हुआ है, ये वैसे भी फोर्ब्स की रिपोर्ट है। कह रहा अब यहाँ पर एक और वेबसाइट है जो ये एस ई जी इंडिया की है, नहीं चल रही है, it's okay. Department of revenue, यहाँ मनी लॉन्ड्रिंग की हम लोग अगर बात करते हैं तो overview, objective, ED, FIUs, ये सारी एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी हैं, प्रोविजंस हैं। अभी पहले आपको एक ओवरव्यू दिखा देता हूँ कि कैसा दिखता है प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग, कैसा दिखता है सर। हाँ मतलब कैसा दिखता है का मतलब है कि होता कैसे है। If this website works. Diagram नहीं बनाया इन लोगों ने, अरे यार नहीं, ऐसा स्टैट्यूटरी फ्रेमवर्क एक बार इसको भी देख लेते हैं, इफ इट वर्क्स. टाइम लगता है इसमें, है ना, आगे से पेजेस लोड करके रखेंगे पहले, नहीं रहने देते हैं क्योंकि जो डायग्राम मैंने आपको दिखाया वो भी ऐसे ही काम करता है। अच्छा आप लोगों ने एक और चीज बहुत ज्यादा सुनी होगी कि सर ये विजय माल्या, मेहुल चौकसी, नीरव मोदी इंडिया से पैसा लेकर भाग गए हैं बहुत सारा। कहाँ भाग गए हैं, कहाँ भाग गए हैं सर? ये तो हम लोगों ने नहीं सुना, पर एक स्टेटमेंट जरूर आई कि पंद्रह हजार करोड़ रुपए ऐसे फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स से रिकवर कर लिया गया है। पहले ये बताओ ये फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर कौन होता है? सर जो इंडिया से पैसा लेकर भागा हो। हाँ, जो इंडिया से पैसा लेकर भागा हो। कितना लेकर भागा हो?
सर उसने ऑफेंस किया हो कितने का, कम से कम 100 करोड़ रुपए का, तो उसको ये कैटेगरी मिलती है एफईओ। सरकार ने कहा कि हमने, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने राज्यसभा में क्लियरली डिक्लेयर करा कि 15,000 करोड़ रुपया अपन वापस ला चुके हैं अभी तक। सर तो है कितना, ये तो बात नहीं करी किसी ने कि है कितना, पर यह जरूर बताया कि हमने 15,000 डिक्लेयर कर लिया है अप्रोक्सीमेटली। अगर फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स जो 19 परसेंट है उसके अकॉर्डिंग हमने लोगों को लगाया भी हुआ है, और जिसके हिसाब से अमाउंट इन्वॉल्व है 40,000 करोड़ रुपए का, और हमने जिसमें से 15,000 कुछ करोड़ रुपए रिकवर भी कर लिया है। वेरी नाइस सर। हाँ, स्कैम करने वाला हर्षद मेहता स्कैम करने वाला नहीं है। हर्षद मेहता तो फिर अब पता नहीं है भी नहीं है दुनिया में, छोड़ो उसे। अब ये फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर क्या है बेटा, जिन्होंने क्राइम किया और क्राइम की जो यहां पर पेनल्टी जो उन लोगों से बनती है या जो रिकवरी है, scheduled offence having a penalties of और the recovery amounts of above hundred crore rupees. ऐसा क्या, अब इसमें आप किसी को भी काउंट कर लो। हाँ, लंदन भाग गए, बहुत सारे लोग बहुत सारी जगहों पर भाग गए हैं, खैर कोई बात नहीं, बात करते हैं इस बारे में। अब ये फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स क्या होते हैं, अगर ये भाग जाएंगे तो हम भाई कहाँ से लाएंगे, चीज़ों को रिकवर कैसे करेंगे, ये सारी बात भी हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। हम्म, हम्म, नहीं यार, हम्म, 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 अच्छा ओके। अब ये फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर है कौन और पैसा रिकवर कैसे होता है? आपने बताया पंद्रह हजार करोड़ रुपए हम लोगों ने वहां से वापस ले लिए हैं, ये रिकवर कर लिए हैं। ये रिकवरी हुई कैसे? ईडी क्या करता है इसके अंदर? यहां भी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट आता है, हाँ यहां भी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट आता है और वही आकर उसी को पावर दी है और वही आकर यहां पर भी काम करता है। अगली बात पे एक और बात पर लेकर आता हूं, अगले फंडे पर लेकर आता हूं। अब क्या है बेनामी ट्रांजैक्शन। अब बहुत बार क्या होता था, ये भी हमने बहुत कॉमन तरीके से देखा यार, बेनामी ट्रांजैक्शन क्या है, ऐसे किसी इंसान के नाम पर प्रॉपर्टी है जो कि है ही नहीं। सरकार ने देखा कि एक प्लॉट पड़ा है भाई, एक लैंड है जिसकी कीमत है लगभग लगभग 250 करोड़ रुपए, ठीक है, इस लैंड की कीमत कितनी है 250 करोड़ रुपए। सरकार ने देखा कि एक इंसान के नाम पर है जिसका नाम है छोटा भीम। छोटा भीम, सरकार ढूंढ ढूंढ कर थक गई है यार, छोटा भीम मिलने में नहीं आ रहा है। ये क्या है, नाम छोटा भीम है, क्या छोटा भीम तो एग्जिस्टेंस में ही नहीं है ना सर, क्या बात कर रहे हो यार, टीवी पे तो आता है सर, टीवी पे आता है वो फ्रिक्शनल, आई मीन फिक्टिशियस है सर, असलियत में नहीं है वो। अच्छा असलियत में नहीं है क्या छोटा भीम? नहीं नहीं, अब मैं कहता हूं कि इसके पीछे किसी एक बंदे ने, एक बंदा है जिसका नाम है लाला, लाला की असली में ये प्रॉपर्टी है, ये बेनिफिशियल ओनर है और रजिस्टर्ड ओनर कौन है, प्रॉपर्टी रजिस्टर्ड है छोटा भीम के नाम पर। He is the beneficial owner.
ये क्या है? बेनिफिशियल ओनर है। और इन्हीं चीजों को हम कहते हैं बेनामी ट्रांजैक्शंस। बहुत बार ऐसी ट्रांजैक्शंस इकोनॉमी में देखने को मिली हैं जो असलियत में होती ही नहीं है, जो असलियत में नहीं है ना, जो असलियत में है ही नहीं ऐसे लोगों के नाम पर। अब जैसे अगर आपने देखा होगा एक मूवी आई थी अक्षय कुमार की एंटरटेनमेंट, उस एंटरटेनमेंट वाली मूवी के अंदर पता चलता था there was a dog named as entertainment. Sir उसके नाम पे ही प्रॉपर्टी है इतनी सारी। हाँ <laughs> कहना चलो डॉग दिख तो रहा है, पता तो चल रहा है कि डॉग है, यहां तो पता ही नहीं है, ऐसा कोई बंदा है ही नहीं, उसके नाम पर ट्रांजैक्शन हो जा रही है। एक बार और बात ऐसी हुई कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने किसी को पकड़ा, वो उसके घर पे जाते हैं, कह रहा है यार ये कौन बंदा है रोज पांच सात करोड़ रुपए के चेक काट देता है, वो भी इंडिविजुअल, पता नहीं कहां से इसके अकाउंट में पैसा आता है और ये हर महीने हर महीने कम से कम भी डेढ़ सौ करोड़ रुपए की ट्रांजेक्शन करते हैं। जाके गांव में उसका घर देखते हैं, वो कहता है मेरे पास तो खाने के लिए भी पैसे नहीं है, टूटा हुआ कच्चा घर है और उसके नाम पर ये सारी ट्रांजेक्शन हो रही हैं। केस कहां बनेगा? बेनामी ट्रांजेक्शन। ओ ऐसा, हाँ। अगली बात समझो, अगली बात समझो, अगर ये बेनामी ट्रांजैक्शन कहीं भी पकड़ी जाती है तो क्या होगा? सरकार के लिए पकड़ लेंगे इसको, इसको पकड़ लेंगे, बेनामी प्रॉपर्टी को भी पकड़ लेंगे, बेनामी ट्रांजैक्शन को भी पकड़ लेंगे और स्ट्रेट अवे क्या करेंगे? कन्फिस्केट, यानी कि अपने कब्जे में ले लेंगे। ओ अपने कब्जे में ले लेंगे, जी हाँ। अगली बात पे आता हूं सर, अब ये कंपटीशन क्या होता है सर? आजकल कंपटीशन बढ़ा है ना, हाँ कंपटीशन बहुत है। आपको पता है गूगल के ऊपर पेनल्टी लग गई थी कंपटीशन को लेकर, गूगल पे पेनल्टी लग गई थी, हाँ, क्योंकि वो प्ले स्टोर में कुछ चीजों को, पॉलिसीज को ठीक नहीं रखा हुआ था उसने। कंपटीशन क्या होना चाहिए? फेयर होना चाहिए। मार्केट में दो दुकानें हैं, चलो एक एक, एक बढ़िया सा एक और एग्जांपल देता हूं। ये क्या है सर? ये बाजार में एक सब्जी मंडी लगी हुई है और यहां पर सब लोग हेल्दी तरीके से अपना पूरा कंपटीशन कर रहे हैं, सब लोग आवाजें लगा लगा के माल बेच रहे हैं, कोई यहां पे कुछ बेच रहा है, नजर ज्यादा नहीं आ रहा, कोई हर हर एक इंसान कुछ ना कुछ बेच रहा है। पर इतने में पता चलता है कि ये जो भाई साहब हैं, इनकी ये पूरी की पूरी दुकान है, ये चोरी का सामान लाए हैं, ये चोरी का सामान बेच रहे हैं। ओके, क्या ये चोरी का सामान अगर बेच रहा है तो मेरे दोस्त क्या ये बाकी जितने भी ये लोग हैं ये कंपीट कर पाएंगे इसके साथ? नहीं सर, कंपटीशन इसी को तो कहते हैं कि बहुत सारे सर्विस प्रोवाइडर्स या बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स साथ में आ गए हैं और उन सबको कंपीट करना है, जिससे कि आपके और मेरे जैसे कंज्यूमर्स का फायदा होने वाला है। आपके और मेरे जैसे कंज्यूमर का फायदा हो। भाई पहले क्या होता था, there was a point of time कि महीने का जो मोबाइल बिल है वो ही जाकर दो ढाई हजार रुपए तीन हजार रुपए आता था। अभी क्या है, दो सौ रुपए फिक्स है।
अगर आप अपने घर में किसी पूछोगे वो बताएंगे तीन तीन हजार रुपए महीने में बिल आता था, चार हजार रुपए, पांच हजार रुपए ऐसे बिल आ रहा होता था। अभी क्या है, कह रहे सर अभी झंझट ही नहीं है, अभी प्रॉब्लम ही नहीं है सर। मैंने कहा क्यों? कह रहे सर चोरी का सामान अगर ये भाई बेच रहा है, अगर मार्केट में मैं कहता हूं चलो ये जो भी बेच रहा है पालक, मेरे को तो पालक का ही नाम याद है, बाकी लोग पालक बेच रहे हैं फोर्टी रुपीज पर केजी, ठीक है, इसने रेट लगा दिया ट्वेंटी रुपीज पर केजी, कोई कंपीट कर पाएगा इससे? नहीं। अगर कोई दुकानदार चोरी का माल बेच रहा है, चोरी का फोन बेच रहा है, तो कंपीट ही नहीं कर सकते आप। कंपटीशन कैसा होना चाहिए? हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए। अच्छा, अब एक और चीज, एक टर्म आती है प्रीडेटरी प्राइसिंग। क्या आप लोगों को पता है कि अगर आप आपका जो कॉस्ट प्राइस है उससे भी नीचे सेल करोगे, कर सकते हैं क्या? भाई बीस रुपए की चीज मैं बाजार से खरीद के लाया, मैंने कहा कंपटीशन बहुत है, कंपटीशन बहुत है, बीस रुपए की चीज मार्केट में है और मैं उसे सेल कर रहा हूं उससे भी नीचे, यानी कि अप्रोक्सीमेटली पंद्रह रुपए पे, ताकि कस्टमर्स मेरे पास आए। या मैंने पंद्रह रुपए नहीं रखा इसका प्राइस, मैंने इसका प्राइस पंद्रह रुपए भी नहीं रखा, इसको पंद्रह रुपए से भी हटाओ, पंद्रह रुपए से हटा के इसका प्राइस हम रखते हैं लगभग लगभग पांच रुपए। कर सकता हूं ऐसा? कर सकते हो सर, क्या दिक्कत है? ऐसा बेच दूं, बीस रुपए की कॉस्ट प्राइस पड़ रही है मुझे, मार्केट में जो सेल प्राइस है वो चालीस रुपए है, बीस रुपए की कॉस्ट प्राइस है, मैं कितने का बेच रहा हूं? पांच रुपए, ताकि जितने भी लोग मार्केट में हैं सब बाहर हो जाएं। ओह, क्या ये हो सकता है? बोलो बेटा, क्या हम ऐसा कर सकते हैं क्या? लॉस में बेचना चाहते हो? हाँ लॉस में बेचना चाहता हूं, क्या प्रॉब्लम है, बेच सकता हूं। हाँ सर, पर अगर आप लॉस में बेचोगे तो मार्केट में से तो सब भाग जाएंगे। क्यों? क्या गलती है भाई? जिस दिन रिलायंस जियो लॉन्च हुआ था, जियो ने स्ट्रेट अवे छह महीने के लिए कनेक्शन फ्री कर दिया था, कनेक्शन फ्री कर दिया स्ट्रेट अवे कि भाई मेरे को पैसा चाहिए ही नहीं, छह महीने के लिए चीजों को फ्री कर दिया। नहीं, चोरी का माल नहीं है ये, चोरी का माल नहीं है, चोरी के माल वाला एग्जाम्पल खत्म। छह महीने के लिए फ्री कर दिया, कॉस्ट प्राइस से भी नीचे। एयरटेल वाला बेचारा रोए कि यार मैं कैसे ऐसे कंपीट करूंगा, आप किसी फ्री की चीज से कैसे लड़ सकते हो? अगर भाई सीधी सी बात है, मैं मार्केट में फोन लेने जा रहा हूं, एक जगह फोन मिल रहा है पचास हजार रुपए का, दूसरा बंदा कहता है अरे भैया फ्री है, कंपीट कर लोगे? नहीं कर पाओगे, नहीं कर पाओगे। कह रहा अब बात को समझो, इसने केस डाला किसका? प्रीडेटरी प्राइसिंग का। ये सर, ये प्रीडेटरी प्राइसिंग क्या होती है? प्रीडेटरी प्राइसिंग का मतलब होता है selling below the price, price से भी नीचे सेल करने को हम प्रीडेटरी प्राइसिंग कहते हैं।
ठीक है, ओके। कह रहा हैबिट होने के बाद कस्टमर अपने आप आते हैं। अब अगली एक और बात को समझो, ये ऐसा केस हो गया था, हाँ ऐसे ही गूगल पर भी पेनल्टी लगाई गई थी, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने गूगल पर भी पेनल्टी लगा दी थी, वो भी बताता हूं आगे चल के। सर गूगल पर पेनल्टी लगा दी, यस। अच्छा अब कंपटीशन की एक और बात देखो, आप बाजार में जाओ, इनमें से कोई भी मोबाइल फोन खरीद लो, सर वीवो है, ओप्पो है, वन प्लस है, ये रियलमी है, डीजो है, I Q है, अगर आपने कोई भी खरीदा, the owner is one, B B K, ये ग्रुप है जिसके अंदर ये सारे मोबाइल फोन आते हैं, third largest manufacturer of mobile phones. India में मोबाइल फोन हमारे अपने नहीं है भाई, सबसे ज्यादा पैसा हमारा यहीं खर्च हो रहा है। ये बदल बदल के सेम चीज है इसके पास, हर बार ढक्कन बदल देता है और हर बार कुछ नया लेकर आ जाता है। ओह, आप किसी भी ब्रांड का अगर खरीद रहे हो, आप इसी को पैसे दे रहे हो। मतलब सर ये तो आपस में कंपटीशन चल रहा है हमारी नजरों में, पर असलियत में सबका एक ही इंसान, मतलब इनका होली सोली एक ही मालिक है। हाँ हाँ, है इंटरेस्टिंग बात। हाँ सर ये तो ठीक है, बढ़िया है, बढ़िया है। एक और चीज बताता हूं, अब आपके पास अगर मैं कहता हूं आपने ये कंपटीशन वाली जो प्रॉब्लम्स हैं कि 40 प्रोडक्ट हैं, 1 करोड़ के पेनल्टी लगते हैं। नहीं बेटा, प्रोडक्ट ज्यादा होने से प्रॉब्लम नहीं है, इस पे कोई पेनल्टी थोड़ी लगती है बीबीके वाले पे। ये तो मैंने वैसे ही बताया आपको कि मार्केट में आपको कंपटीशन दिखता है पर कंपटीशन है नहीं। ऐसा क्या? यस। अब एक और चीज को समझो, रिक्शा होता है रिक्शा, या आप किसी, किसी ऑटो टैक्सी स्टैंड पे चले जाओ कभी, या मैं कहता हूं चलो रिक्शा पकड़ो, छोड़ो, एक रिक्शा है और रिक्शा मेरे को बनाना नहीं आता, मैं लिख देता हूं यहां पर कि बस एक स्टैंड है, ठीक है, और ये रिक्शे वाले की सीट है, ये टायर है, ये आगे हैंडल है, ये ऐसे हैंडल बार है, और ये ये पीछे सीट है, ठीक है, ये ये क्या है, ये रिक्शा है। अब अगर किसी भी रिक्शे वाले के पास मैं जाता हूं और मैं उसे बोलता हूं भैया मेट्रो स्टेशन जा रहा है, तो वो मुझे क्या बोलता है, मेट्रो पे ले चलूंगा, 30 रुपए लगेंगे। पहले बहुत सारे रिक्शा वाला होते थे, अब रिक्शे वाले ही कम हो गए। इन सब ने क्या करा है, ग्रुप बना लिया। अब आप ढूंढते रहोगे ढूंढते रहोगे, रिक्शे वाले ही नहीं मिलेंगे। कायदे का जो रेट है वो 30 रुपीज है, इन्होंने रेट बढ़ाया रिक्शे वालों ने, और रेट बढ़ाकर भाई साहब रेट कर दिया स्ट्रेट अवे 80 रुपीज, 80 रुपए का रेट कर दिया इन लोगों ने। जी हाँ, 80 रुपीज का रेट कर दिया। ओ, एट्टी रुपीज का इन्होंने उठा के रेट कर दिया। अब रेट कर दिया, ऊपर से क्या करा, जितनी भी डिस्ट्रीब्यूशन है, जितनी भी सप्लाई है, जितनी भी डिमांड है, अब इन्होंने क्या करा, सप्लाई को रोक दिया सर। अब अगर आप सप्लाई को रोक दोगे, सप्लाई को डाउन कर दोगे, डिमांड तो है ना, इंसान को तो मेट्रो स्टेशन जाने के लिए रिक्शा चाहिए, कह रहा है ओला कर लेंगे, नहीं आता ओला, रिक्शा है बस। अभी मेरे एग्जाम्पल में सिर्फ वही आएगा जो मेरा नाम क्या है, Divya Miglani, P M B A, P M B S. पहले मेरी बात सुनो, यहां पे रिक्शा विक्शा कुछ नहीं है। अब इन सब लोगों ने क्या करा, रिक्शा वालों ने अपना एक ग्रुप बनाया और ग्रुप बनाकर सर स्ट्रेट अवे क्या करते हैं, जो भी सप्लाई है उसको लिमिट कर देते हैं। आप अगर ऑटो टैक्सी स्टैंड्स पर जाते हो वहां भी तो ऐसा होता है, बस वो सप्लाई को लिमिट नहीं करते। अगर सप्लाई को लिमिट कर देंगे, अगर कोई भी दो चार मैन्युफैक्चरर्स ऐसे साथ में आ जाएं और मार्केट में आने वाली सप्लाई को लिमिट कर दें, तो इसे कार्टलाइजेशन कहते हैं, जिसका फिर से गलत इंपैक्ट होता है कंपटीशन पर। ओ, ये तो बात है यार, सर ओला कर लेंगे, ओला नहीं आती है हमारे यहाँ। एक दो बंदों को मैंने देखा, मैं कहा यार, कह रहा उबेर कर लियो ना तो, मैंने कहा एक तो उबेर नहीं होता है, उबर होता है यार, उबेर क्या होता है? Combinations, dominant position. अब ये डोमिनेंट पोजीशन क्या होती है? डोमिनेंट पोजीशन उसकी होती है जिसकी मार्केट में चलती है, जो वो करेगा वही बाकी लोग भी करेंगे। ऐसा क्या? हाँ, अगर रिलायंस जियो ने मेरे हिसाब से इस पॉइंट ऑफ टाइम पर अगर रिलायंस जियो आके ये कह देता है कि अगले तीन महीने के लिए अभी रिलायंस जियो रेट बढ़ाएगा, सब लोग रेट बढ़ा देंगे। हाँ, ऐसा ही होता है। रिलायंस जियो ने प्राइस कम करके फ्री कर दिया, सबको फ्री करना पड़ा। बेचारी दो कंपनीज तो इस चक्कर में ऑलमोस्ट माइनस में ही आ गई थी। कौन सी? वोडाफोन आइडिया। फिर दोनों का मर्जर भी हुआ, सुना होगा आपने इन लोगों। तो जैसा जैसा जो मार्केट को जो लीड कर रहा है, जैसा वो करेगा पूरा बाजार वैसा ही परफॉर्म करेगा, उसी को डोमिनेंट पोजीशन कहते हैं। अब dominant position sir mobile phone की बारी में तो समझ में आती है, नेटवर्क की बारी में समझ में आती है, और अगर हम लोग बात करें सेम डोमिनेंट पोजीशन गाड़ियों में किसके पास है? अगर गाड़ियों की बात करते हैं, टू व्हीलर की बात करते हैं, तो किसके पास है ये डोमिनेंट पोजीशन? कोई बता सकता है मेरे को? सर टोयोटा के पास होगी, बता सकते हो? यस सर लिख देते हैं, बताते नहीं, बताते नहीं है। टोयोटा के पास होगी, ह्युंडई के पास होगी, मारुति सुजुकी के पास होगी। Maruti Suzuki holds the maximum market share, ऐसा जरूर है, मैंने सुना है, बट ऐसा नहीं है बेटा। गाड़ी गाड़ी के गाड़ी बेटा टीवीएस तो it's more of a scooty ना। तो मार्केट पोजीशन जो भी होल्ड कर रहा होता है वो डोमिनेंट पोजीशन पर होता है। और ये कॉम्बिनेशन क्या होता है यार, आज के टाइम पे अगर मैं आपको कहूं कि रिलायंस रिलायंस की अगर मैं बात करता हूं तो अगर रिलायंस जियो और एयरटेल अगर ये दोनों साथ में आ जाते हैं तो ये बन जाता है एक कॉम्बिनेशन बहुत खतरनाक, ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा बेटा, ये बन जाता है एक कॉम्बिनेशन। अगर कोई बहुत दो बड़ी बड़ी कंपनी साथ में आ गई तो कह रहा सर दिक्कत है। अब बात आती है कंज्यूमर प्रोटेक्शन पे। कंज्यूमर प्रोटेक्शन जब वो आता है, जागो ग्राहक जागो, आप बाजार से कुछ खरीद कर लाते हो, मैंने टू व्हीलर नहीं बोला था, टू व्हीलर बोला था क्या? तो मैं फिर फोर व्हीलर के नाम बता रहा था और तुम लोग सुनते भी जा रहे थे। देखो अभी बात आती है कंज्यूमर प्रोटेक्शन की। आपको बहुत बार कहा जाता है कि एक्सपायरी डेट देखकर ही सामान खरीदें। हाँ सर बिल्कुल, अगर किसी इंसान ने आपको गलत सामान बेच दिया तो क्या होगा? सर गलत सामान ऐसे कैसे बेच देगा, मैं पकड़ लूंगा उसको सर, ऐसे कहां जाएगा, मैं तो पकड़ लूंगा, ऐसे कैसे गलत सामान बेच देगा? अगर गलती से बेच दिया तो सर कंज्यूमर फोरम ले जाऊंगा उसको। अच्छा कंज्यूमर फोरम ले जाओगे उसको, हाँ कंज्यूमर कोर्ट में केस डाल दूंगा उसके नाम पर। मेरा एक दोस्त था, उसने घर पे कुछ ऐसा मंगवाया अपने जो कि दूध में डालकर पिया जाता था। अब मैं नहीं बता रहा कि वो ठंडी में था या गर्मी में था, जो भी था, उसके बीच में छिपकली निकली। उसने फोन किया तो फटाफट भाग के, that was long back in the year 2000, तो फटाफट से उसके पास कंपनी वाले आए, उसकी बॉटल चेंज कर दी। क्यों? कंज्यूमर राइट्स, क्योंकि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट वहां पर आ चुका था। सर आपको याद होगा कि मैगी के ऊपर भी केस हो गया था, आपको याद है मैगी डिसकंटिन्यू हो गई थी? हाँ सर, लेड कंपोनेंट बहुत ज्यादा था ना उसमें, लैब रिपोर्ट्स वगैरह आ गई थी। हाँ लैब रिपोर्ट्स आ गई थी कि वो कंज्यूमर को सही प्रोडक्ट नहीं बेच रहे। दे वेंट बैक, वो वापस गए और सारी चीजों को ठीक करके लेके आए। बहुत सारे लोग मैंने और भी देखे जिन्होंने क्या किया, जिन्होंने कभी गाड़ी खरीदी और गाड़ी खराब निकली, कंपनी में जाके कंप्लेंट करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, कोई नहीं सुन रहा, कोई नहीं सुन रहा है। भाई ने क्या करा, सीधा स्ट्रेट अवे कंप्लेंट डाल दी कंज्यूमर फोरम में। तो बीइंग अ कंज्यूमर आपको जो भी चीजों की रिक्वायरमेंट होती है वो कंज्यूमर प्रोटेक्शन राइट आपको देता है। कह रहा सर कोई टेंशन नहीं है, कोई कंपनी तंग कर रही है, कोई ब्रांड तंग कर रहा है, तुम्हारे को कोई प्रोडक्ट लिया खराब निकल रहा है, मेरे को बताओ, मैं हैंडल करूंगा। ओह, तो हम ये सब बातें यहां पर पढ़ने वाले हैं। हाँ, कि अगर आप एक कंज्यूमर हो, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट इंडिया में है, और अगर आपके साथ धोखाधड़ी हो गई है तो सर एक बात बताओ ना, ये हैंडल कैसे होगी? चलो एक चीज बताओ यार, आ, ये मेरे पास पानी की बॉटल है, आपके पास ऐसा कुछ है, चिप्स का पैकेट वगैरह ऐसा कुछ है क्या? किसी के पास चिप्स का पैकेट हो, कुछ ऐसा हो तो आपको भेज दें। <laughs> आपने देखा होगा हर एक चीज के पीछे ऐसे कुछ ना इंग्रेडिएंट्स लिखे होते हैं, देखो ध्यान से, अगर आपको दिख रहा है तो, अगर ये फोकस ले पा रहा है तो।
नहीं ले पा रहा है सर, ज्यादा नहीं नजर आ रहा है, ज्यादा नहीं नजर आ रहा है, कोई गल नहीं, कोई गल नहीं। अच्छा मुझे एक चीज बताओ, अगर आप कभी भी जाते हो सामान लेने के लिए तो जो दुकानदार है वो आपको 500, आधे किलो का वेट, 1 किलो का वेट, 2 किलो का वेट ये ही क्यों देता है? पता नहीं सर, पता नहीं। मतलब हमारे को हमेशा आधे किलो का वेट क्यों मिलता है या 1 किलो का वेट देखने को क्यों मिलता है? हमारे को ऐसा क्यों नहीं है 175 ग्राम्स का वेट बना दिया किसी ने? आपने अगर कभी सब्जी ली तो उसने ऐसा तो नहीं किया 175 ग्राम्स का वेट बना रखा है, उसकी जगह एक पत्थर रख रखा है। पत्थर नहीं रख सकते सर, कानूनन जुर्म है। ऐसा क्या? हाँ हाँ। अब ये लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट ने आके हमारे को बताया कि सर अगर आप लीटर की बात करो तो सामान हमेशा आपको 1 लीटर में, आधा लीटर में, 2 लीटर में, 5 लीटर में ऐसे मिलता है। और अगर मैं केजी की बात करूं तो ऐसे मिलेगा 500 ग्राम्स, 1 केजी, 2 केजी ऐसे मिलेगा, 5 केजी ऐसे मिलने वाला है। कह रहा हाँ ये तो बात ठीक है। कह रहा अगर हम लोग ऐसी बात करें तो ये किसने डिसाइड कर लिया सर, ये किसने डिसाइड कर लिया, ये किसने बता दिया कि ये सारा काम ऐसे होने वाला है? ओ, और किसने बता दिया कि ये हर एक बॉटल के पीछे लिखना जरूरी है 500 ml? किसने बता दिया कि लिखना जरूरी है कि इंग्रेडिएंट्स क्या क्या है मैगी में, ये बताओ। हाँ ये क्यों लिखा होता है, ये किसने बताया? आप कोई भी चीज खरीदते हो खाने पीने की, उसके पीछे इंग्रेडिएंट्स भी लिखे हुए हैं, डायरेक्शंस टू यूज भी लिखी हुई हैं, क्यों लिखी हुई हैं? मत लिखो। कह रहा नहीं, कह रहा सर पहले तो एक फंडे को समझो, जितने भी वेट बने हैं, जितने भी मेजर्स बने हैं, आप कहते हो ना कितने फुट का है भाई, कितने फुट कपड़ा चाहिए आपको, कितने मीटर कपड़ा चाहिए, या कितनी भी लेंथ की अगर मैं बात करूं इंचेस, तो ये सब मेजर्स कैसे बनाए गए, ये कैसे हुआ, किसने डिसाइड करा कि भाई आधा किलो होगा, 1 किलो होगा? हाँ पता नहीं सर, ये मतलब कैसे डिसाइड हो गया यार, ये किसने डिसाइड किया? लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट ने। कह रहा अब आता हूं अगली बात पर, ये इतने सारे ब्रांड्स आपके सामने हैं, कह रहा सर बहुत सारे ब्रांड्स हैं, इनमें से आपने देखा होगा कि जीने के लिए 3 चीजें जरूरी हैं। अरे यार एसेंशियल कमोडिटीज हट गया क्या? ओके, एसेंशियल कमोडिटीज के ऊपर गलती से हो सकता है ये लिख दिया गया हो। लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट के साथ बेटा हम पढ़ते हैं एसेंशियल कमोडिटीज। बहुत छोटा सा एसेंशियल कमोडिटीज है। एसेंशियल कमोडिटीज क्या है? कुछ ऐसी चीजें जो आपके जीने के लिए जरूरी है सर, जैसे रोटी कपड़ा और मकान, हाँ जैसे कि एडिबल ऑयल, जैसे कि एडिबल ऑयल। एडिबल ऑयल जो होता है वो भाई खाना बनाने के लिए जरूरी है ना, हाँ खाना बनाने के लिए जरूरी है। आटा जो है खाना बनाने के लिए जरूरी है ना। तो सरकार ने बोला जितनी भी चीजें ये जीने के लिए जरूरी है इन पे मार्जिन बड़ा कम होता है, गवर्नमेंट ने प्राइस को कंट्रोल कर रखा है।
अच्छा, एक बच्चा मेरे को क्लास में कहता है सर जीने के लिए तो आईफोन भी जरूरी है। मैंने कहा हाँ, सुबह शाम वही खाता होगा बेटा। कहता सर रोटी ना मिले चलेगा पर वाईफाई बंद नहीं होना चाहिए सर एक बारी भी। अगर वाईफाई बंद हो जाए ना सर मेरे को दिक्कत हो जाती है बड़ी ज्यादा। ओहो हो हो ओहो। <laughs> देखो अगली बात को समझो। कह रहा अगर मैं यहाँ पे एक और चीज बताता हूँ, एसेंशियल कमोडिटीज समझ में आया होगा, जो बेसिक चीजें हैं जो जीने के लिए, लाइवलीहुड के लिए जरूरी है, उनके प्राइजेस सरकार अपने हाथ में रखती है और वो खुद कंट्रोल करती है। कह रहा सर एक और फंडे पर आपको लेकर आता हूं। अगला लॉ आता है अबाउट रियल एस्टेट रेगुलेशन। आपने क्या कभी ऐसा देखा है कि यार इन लोगों ने घर के पैसे दे दिए हैं बहुत, पर इनको घर नहीं मिल रहा है, ये बहुत ज्यादा परेशान हो रहे हैं सबके सब। ऐसा हुआ है? बहुत बार हुआ है। हमने बहुत बार ऐसी सोसाइटीज में, ऐसी जगहों पर देखा है कि सर आप कोशिश तो बड़ी करते हैं, आपने पैसे भी दे दिए, पर बिल्डर आपको घर नहीं दे रहा है ना, बिल्डर आपको स्ट्रेट अवे घर नहीं दे रहा है। ओ अब क्या किया जाए? कह रहा सर अगर ऐसे सिनेरियो में आप फंस गए हो तो सरकार ने बोला कि आज के बाद कोई भी रियल एस्टेट प्रोजेक्ट अगर आ गया तो उस रियल एस्टेट प्रोजेक्ट को भाई पहले लेकर आओ और हमारे पास आकर उसे रजिस्टर कराओ। तुम्हारा भरोसा नहीं है, तुम लोगों से पैसे ले लेते हो, उन्हें पोजेशन देते रही हो, तो इसको लाकर पहले रेरा पे रजिस्टर करो, रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी पे इसे रजिस्टर करो और हमारे को बताओ कब इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करोगे। सरकार ने कहा अब सारी चीजों का ध्यान हम लोग खुद रखेंगे, तुम लोग पता नहीं यार लोगों से पैसे ले लेते हो, उनको घर देते नहीं हो, वो सारे बेचारे परेशान हो रहे रहते हैं, पता नहीं कितने लोगों के ऐसे पैसे फंसे हुए हैं। ऐसा क्या? यस, न जाने कितने लोगों के पैसे फंसे हुए हैं यार, और पता तक नहीं है कि कहां है, क्यों है, कैसे है, बिल्डर कहां है, इंडिया छोड़ के ही भाग गया। सरकार ने कहा जो हो गया हो गया, अब नहीं होगा ये काम। मैं कहा अब नहीं हो, कह रहा अब तो कतई नहीं होगा। अब अगर किसी की प्रॉपर्टी फंसी तो तुम्हारा भाई है ना, देखेगा सब। ये कैसे होगा, ये इस चैप्टर में आपको सब पता चलेगा। Real estate regulatory authority, real estate, ये रियल एस्टेट रेगुलेशन एक्ट यही सारा काम करने वाला है। ठीक है, अब एक और बात करते हैं, सर क्या सारी प्रॉपर्टीज इसमें आती हैं? मतलब सर मेरी ही जगह है, मैं खुद बना रहा हूं, नहीं आएगी, नहीं नहीं, एक स्क्वायर मीटर्स एरिया के हिसाब से, अकॉर्डिंगली बिल्डिंग के हिसाब से फिर देखा जाता है कि आपके लिए है नहीं है। उसमें प्रोजेक्ट को रजिस्टर करवाना पड़ता है। आज आप किसी भी बिल्डर के पास घर लेने जाओगे ना, वो पहले आपको यही बताएगा कि देख लो जी मेरे वाला रजिस्टर है, इतने टाइम में मैं आपको पोजीशन दे दूंगा। अब अगर उसने पोजीशन नहीं दिया तो हो सकता है सरकार उसको जेल में भी डाल दे। ऐसा? यस यस यस। अच्छा, अब ये रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स, अच्छा एक प्रॉपर्टी डीलर आपने देखा होगा, घर के आसपास बहुत सारे प्रॉपर्टी डीलर्स हैं। बहुत सारे प्रॉपर्टी डीलर्स को तो अब रेरा एक्ट के अंदर रजिस्ट्रेशन भी करवाना है, एल्स आप प्रॉपर्टी डीलिंग का बिजनेस ही नहीं कर पाओगे। क्या सर ऐसे तो बहुत सारे प्रॉपर्टी डीलर हैं, उन्होंने कराया ही नहीं, वो रेरा वाले प्रोजेक्ट्स में डील ही नहीं करते। जो रेरा वाले प्रोजेक्ट्स में डील ही नहीं करता तो वो क्या करेगा बेचारा, इसको रजिस्ट्रेशन करवाना है और इसे पता ही नहीं है। ओह, जो अथॉरिटीज हैं वो ये सारी अथॉरिटीज यहां पर बनाई हुई हैं। थोड़ा सा और आगे लेकर चलता हूं, अगली बात पर आता हूं। अब आते हैं intellectual property rights पर। ये आईपीआर क्या होता है? आईपीआर, सर प्यार तो सुना है, अरे पढ़ ले बेटा मौका है, प्यार व्यार सब धोखा है, छोड़ ले बेटा, सिर्फ पढ़ ले बेटा मौका है। अच्छा अभी एक बात को समझो, आईपीआर क्या है? intellectual property rights, ऐसा कुछ आपने इसको भी सुना हो या नहीं सुना तो मैं एक चीज बताता हूं। यार मैंने वेबसाइट भी नहीं दिखाई कोई बड़ी देर से, तुम लोगों के साथ बातें करते करते। प्रेस इंफॉर्मेशन, ये जो मैं आपको बता रहा था कि गूगल ने क्या करा है, गूगल पे पेनल्टी लगाई कितनी, स्ट्रेट अवे सर 936.44 करोड़ रुपीस। किसमें, कैसे लगाई penalty? Competition commission of India ने। उन्होंने ये बोला कि भाई जो तेरा प्ले स्टोर है ना, इसमें गड़बड़ी है, प्ले स्टोर में तू कोई सही काम नहीं कर रहा है, उसकी पॉलिसीज ठीक नहीं है। गूगल के पास अगर आप कोई एंड्रॉइड फोन चला रहे हो और आप कहते हो सर मेरा इस कंपनी का उस कंपनी का, नहीं, एंड्रॉइड फोन का जो सिस्टम है, जो सॉफ्टवेयर है, वो गूगल का अपना है। एंड्रॉइड फोन में सॉफ्टवेयर सर्विसेज देने वाला ही गूगल है। अगर आप चाहो तो भी आप अपने फोन में से गूगल से गूगल की कुछ चीजों को डिलीट नहीं कर सकते। ऐसा क्या ना हो तो करके देख लेना। अभी आने वाले फोन में तो मैंने ये तक सुना है कि भाई आप गूगल जो गूगल पे है उसको भी डिलीट नहीं कर सकते, बाय डिफॉल्ट वो एप्लीकेशन आपके फोन में रहेगी ही रहेगी। अब आते हैं हम लोग इधर, ये क्या है? ये है intellectual property rights. पर अभी फिलहाल इसको समझते हैं कि intellectual property होती क्या है। intellectual property क्या है? किसी भी बिजनेस के अंदर अगर उस बिजनेस को ग्रो करना है तो वो अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज के साथ रहता है। intellectual property मतलब कुछ ऐसे आपके राइट्स, कुछ ऐसा काम जो अगर आपने किया है तो सर कोई कॉपी नहीं कर सकता उसको। कुछ ऐसे राइट्स जो आपको दे दिए जाएंगे और कोई भी उसे यूज नहीं कर सकता बिना आपकी परमिशन के। जैसे कि सर, जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं, कोई गाना चला दूं यहां पे, गाना सुनोगे? गाना कौन सा चलाऊं चलो बताओ, गाना चला देते हैं यार, बहुत देर होगी, गाना चला देते हैं, बच्चे इतनी देर से पढ़ रहे हैं, कोई गाना बताओ बढ़िया सा चला देता हूं। पता होगा गाना किसी को, जल्दी बता दो, इतनी देर हो गई यार, गाना नहीं बता रहे हो तुम लोग। हनी सिंह का, हनी सिंह का नया गाना आया वो चला देता हूं।
कोई सा भी चला दो सर, चला सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है उसमें। अगर मैं किसी का भी गाना यहां पर चला देता हूं, मैं यूट्यूब पर जाता हूं और मैं वहां पर किसी का गाना चला देता हूं जाकर, तो चला सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है सर। गाना तो मतलब सुनने के लिए बना है। अच्छा अच्छा अच्छा, मैं गा भी सकता हूं यहां पे, हाँ क्या दिक्कत है सर, हम भी तो अपने घर में चला देते हैं। घर में गाने चलाना अलग बात है, और अगर यहां पर मैं गाना चला दूं कि जो लगावे जो तू लिपस्टिक हिलेला सारा डिस्ट्रिक्ट, तो कॉपीराइट आ जाएगा। आपने बहुत सारे यूट्यूबर्स को यह कहते हुए सुना होगा कि यार हम अपनी वीडियो में गाना नहीं चला सकते। हाँ, कपिल शर्मा शो पे पहले वो इंसान गाना गाता था, हाँ बहुत बढ़िया, और एक दिन उनके पास धीरे धीरे जिसका भी आप गाना गाओगे वो आपको बिल भेज देगा सर कि तुमने मेरा गाना गाया है, इसके ऊपर मेरा राइट है। अगर आपने जॉली एलएलबी देखी है, जॉली एलएलबी वन की मैं बात कर रहा हूं, वहां पे वो एक सिंगर गाने के लिए लड़ रहा होता है कि ये गाने पे सिर्फ और सिर्फ इसका राइट है। तो ऐसी कुछ चीजें हैं जहां पर कुछ सर्टेन राइट्स हैं। अब ये सर्टेन राइट्स आपको दे दिए जाएंगे और आपके अलावा no one else can use, else can use except जब तक आप उसे परमिशन नहीं दोगे। सर क्या बात कर रहे हो, आप नहीं गाना गा सकते, दुनिया गा रही है यूट्यूब पे इतने गाने। अच्छा दिखाओ, सिंगर के अलावा कौन गा रहा है? उस सिंगर के अलावा अगर किसी इंसान ने अगर किसी यूट्यूबर की वीडियो तक चला दी तो कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है। आप कह रहे हो गाना चला दिया, नहीं ऐसा नहीं होता। कह रहा है एक और बात को समझो, कह रहा है अभी फिलहाल आपने बताया ये राइट्स बहुत सारे तरीके हैं, intellectual property है, पेटेंट सुना है किसी ने? पेटेंट, पेटेंट क्या होता है? अगर आपको कहीं भी आईपीआर मिल गया तो दैट मीन स्ट्रेट अवे वो आपका राइट है और कोई और इंसान उन आईपीआर्स को यूज नहीं कर सकता बेटा किसी भी तरीके से। ये पेटेंट क्या होता है सर? पेटेंट मिलता है इन्वेंशन पे। अच्छा, इन्वेंशन पे अगर किसी ने इन्वेंशन कर दी तो उसकी इन्वेंशन को सिर्फ वही इंसान यूज कर सकता है और कोई यूज नहीं करेगा। बिल्कुल सर, कोरोना के टाइम पे सीरम इंस्टीट्यूट वालों ने एक वैक्सीन बनाई, क्या नाम था उसका? कोविशील्ड, ठीक है। और सीरम इंस्टीट्यूट वालों ने ये जो इन्वेंशन कर दी, इस पे क्या ले लिया होगा? पेटेंट ले लिया होगा। या चलो मैं एक और चीज बताता हूं, छोड़ो ये तो खैर हो गई ना बात, पुरानी हो गई। अगर कोई भी इंसान, जैसे मैंने देखा कि एक साइकिल है, एक नॉर्मल साइकिल है पेडल वाली, उसको इलेक्ट्रिक साइकिल में कन्वर्ट करने के लिए इलेक्ट्रिक साइकिल में कन्वर्ट करने के लिए एक किट बनाई गई है। जैसे ही आप वो किट लगाओगे, आप किसी भी साइकिल को इलेक्ट्रिक साइकिल में कन्वर्ट कर सकते हो। या इसको और बेहतर कर दूं, और बेटर कर देता हूं, लाओ मैं कहता हूं साइकिल छोड़ो, किट छोड़ो, एक गाड़ी है आपके पास, कोई भी पेट्रोल या एक स्कूटी ले लेते हैं, किसी भी स्कूटी के अंदर एक किट लगाने से वो इलेक्ट्रिक स्कूटी बन जाएगी। ये किट कितने की है? पंद्रह हजार रुपए की। बताओ, अगर ऐसा कुछ कर दिया, कोई इन्वेंशन कर दी, कोई नई चीज आप लेकर आ गए, तो उसे क्या कहते हैं? सर ये इन्वेंशन है। अच्छा, अगर मैं आपको कहूं कि भाई इन्वेंशन तो ये भी है, ऑक्सीजन ली, कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ दी, तो सर इन्वेंशन तो ये भी है। अरे सर ये डिस्कवरी है, समुद्र के किनारे इतने सारे लोग घूमते हैं, किसी को कोई पर्ल मिल जाता है, किसी को कोई हीरा मिल जाता है, किसी को कोई सोना चांदी मिल जाता है, तो सर वो डिस्कवरी है। अगर कुछ भी नेचर में प्रेजेंट है, आप उसको ढूंढ कर ले आए हो, वो डिस्कवरी है, वो इन्वेंशन नहीं है। इन्वेंशन कैसे है? जैसे ये मैंने बताया, कोई भी गाड़ी है उसके अंदर ये किट लगा दो, इलेक्ट्रिकल गाड़ी बन जाएगी। ओ है ना, एक चश्मा है, एक चश्मा है, जैसे ही आपने वो लगाया सर उसके बाद आपका चश्मा ही उतर जाएगा। ओ मैंगो शेक आया बाजार के अंदर, एक ऐसा मैंगो शेक आया है जिसने भी पिया उसका चश्मा उतर जाएगा, आंखों का नंबर एकदम ठीक हो जाएगा। ओ समथिंग इन्वेंट, कोई नई इन्वेंशन आई है। सेम टाइप की इन्वेंशन कोई भी इंसान अगर करता है तो वो क्या करता है, उसके ऊपर पेटेंट ले लेता है। पेटेंट हमेशा ध्यान रखना बेटा इन्वेंशन पर मिलता है, और जिस भी इंसान का पेटेंट है उसे और कोई यूज नहीं कर सकता। अब जैसे मैंने आपको बताया कि गूगल कंपनी है, ठीक है, अब अगर गूगल को किसी भी तरीके से जितने भी गूगल के सॉफ्टवेयर हैं वो कोई और इंसान यूज नहीं कर सकता without permission of Google itself. मतलब बिना गूगल से पूछे ये काम नहीं हो सकता। नहीं, आपको अगर कुछ भी प्ले स्टोर पर डालना है, गूगल क्रोम को यूज करना है, गूगल क्रोम पे एड तक चलानी है, तो भी यार गूगल के साथ एग्रीमेंट होता है। हाँ दो दैट्स दैट्स ऑनलाइन अकाउंट वगैरह बना के इजी प्रोसेस है। पर अगर किसी ने कोई भी इन्वेंशन कर दी, मैं कहता हूं किसी ने फोन बना दिया, ऐसा फोन जिसके अंदर किसी भी तरीके से ना सिम डालनी है ना वाईफाई की जरूरत है, बिना सिम बिना वाईफाई के चलेगा, ओ इन्वेंशन। एक टैबलेट बना दी किसी ने, ECIPL नाम की दिव्य मिगलानी ने एक टैबलेट बना दी कि बेटा मेरे पास आओ, ECIPL का टीका लगवाओ, कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं, सब धीरे धीरे दिमाग में फिट हो जाएगा अपने आप, अंदर ही अंदर। हाँ, ये सब क्या है? ये सब तो खैर मजाक था, पर जितनी भी चीजें पेटेंट की फॉर्म में हमारे पास आती हैं, जितनी भी चीजें इन्वेंशंस की फॉर्म में आती हैं, तो सर वहां पर पेटेंट मिलता है, पेटेंट मिलता है। जी हाँ, और हमने अभी अगर आप देखें तो सर हमारी इन्वेंशंस के ऊपर हमने 41,000 इन्वेंशंस अभी तक सो फार कर दी हैं और 41,000 पेटेंट्स अभी तक हमने साल 2023 से 24 के बीच में हम लोग अचीव कर चुके हैं। अभी साल खत्म नहीं हुआ है। तो सर हर एक चीज पे पेटेंट है, हर एक इन्वेंशन पे। हाँ, अच्छा, अब बच्चे ने एक ने लिख दिया ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क क्या होता है बताता हूं, बताता हूं। ये यहां क्या कर रहे हैं, ब्रांड्स ऑफ HUL, यहां तो नहीं होना चाहिए तुम लोगों को, कीप इसको हटा देते हैं, कोई बात नहीं। हम्म, लो जी, अब हम लोग बात कर रहे थे अबाउट ट्रेडमार्क। सर ट्रेडमार्क क्या है? ट्रेडमार्क होता है एक छोटा सा लोगो। मैं सेम एग्जांपल हर बार हर स्टूडेंट्स को दे देता हूं, पर कोई बात नहीं। अगर मैं आपको कहूं ऐसा कुछ शूज पे नजर आता है, हाँ ऐसा कुछ शूज पे नजर आता है, क्या दिक्कत है? ट्रेडमार्क है। ट्रेडमार्क क्या होता है? एक पर्टिकुलर लोगो जो आपके ब्रांड को बाकी ब्रांड, आप बाकी लोगों से अलग करता है। अब स्ट्रेट अवे आप लोग यहां पे आए, आपने ये देखा, ये क्या है? PW, physics wallah, ट्रेडमार्क, लोगो। जैसे ही ये टी शर्ट आपने डाली तो सर आप बाकियों से अलग पता चलता है हमारे को कि हम PW पे आए हैं, हम CS wallah पे आए हैं। यस। अब यही बात अगर मैं आपसे करूं, ऐसा कुछ गाड़ी पे लगा हुआ दिखता है, ये क्या है? ऑडी। हाँ ऑडी, ऐसा कुछ हमारे को देखने को मिलता है। हम्म, नहीं, ऑडी वगैरह नहीं आई यहां पर, कोई बात नहीं। अब ऐसा ही ट्रेडमार्क ये रहा, ऐसे ही ट्रेडमार्क्स ये सारे हैं। सर्फ एक्सेल है आपका, पॉन्ड्स है, व्हील है, डव है, सनसिल्क है, मैग्नम आइसक्रीम है, रिन सुप्रीम है, ताजा है, ताजमहल है, किसान टोमेटो केचप है। ये सब क्या है? इन सबको ट्रेडमार्क्स कहते हैं। ये सब ट्रेडमार्क हैं। इनके ये जो लोगोज हैं बिना इनकी परमिशन के कोई और यूज नहीं कर सकता। अच्छा तो सर मतलब आप अगर ये क्लास में ये एप्पल का लोगो हटा के यहां लगा दो नीचे तो लगा सकते हो? नहीं लगा सकता। इन्फ्रिंजमेंट कहते हैं इसे भाई साहब, बहुत जबरदस्त केस हो जाता है इसके ऊपर। क्या बात कर रहे हो सर? जी हाँ जी हाँ। अब अगली बात पे लेकर चलूं, क्या ट्रेडमार्क समझ में आया? ट्रेडमार्क क्या कहते हैं? अच्छा सर एक बात बताओ, ये तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो डुप्लीकेट बेच रहे हैं, आपको पता नहीं है, शायद seven A copy five A copy मिल जाती है बाजार में, रोलेक्स मिल रही होती है। देखो रोलेक्स की साइड से, या मुझे पता नहीं है, एक बहुत एक्सपेंसिव वॉच की साइड से ये स्टेटमेंट आई, उनको बोला कि सर इतना कुछ मार्केट में डुप्लीकेट बिक रहा है, मतलब आप क्यों बेच रहे हो उसको, आप क्यों बिकने दे रहे हो? कह रहा है यार देखो रोलेक्स लेने वाला बंदा कभी भी डुप्लीकेट खरीदने नहीं जाएगा। जिसको 20 लाख रुपए की घड़ी पहनने की आदत है वो बाजार नहीं जाएगा 3000 रुपए की घड़ी लेने के लिए। और अगर 3000 रुपए में हमारी कोई डुप्लीकेट बेच रहा है तो वो और अच्छी बात है ना, हमारी पब्लिसिटी तो बढ़ा रहा है, क्या गलत कर रहा है? ये बहुत पुरानी कोई स्टेटमेंट है जो मैंने पढ़ी थी। यार अभी ट्रेडमार्क का क्या है सर? कोई भी लोगो जो आपके ब्रांड को दूसरे ब्रांड से अलग करता है, ये क्या है? ट्रेडमार्क। ये क्या है? ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क लोगो कोई और इसे यूज नहीं कर सकता। ऐसा नहीं है किसी इंसान ने कोई टी शर्ट बनाई उसके ऊपर पीडब्ल्यू का लोगो लगा दिया, नहीं बना सकता भाई। अगर ये मान लिया हम लोग नहीं बनाते, पर जिसको दी है, जिसको परमिशन दी है ये लोगो लगाने के लिए, वो भी हमारे से बिना पूछे नहीं लगा सकता। अब आगे चलते हैं, अगली बात पर आते हैं। तो बेटा एक मिनट, एक मिनट, ये सारे देख लो, ये सारे के सारे लोगोज ही हैं और ये सारे के सारे ब्रांड नेम्स, लोगोज। अब ज़रूरी नहीं है कि आपका जो लोगो है वो ऐसे ही कोई फैंसी तरीके से बनाओ, सिर्फ नाम लिखा हो वो भी ट्रेडमार्क बन जाता है। सिर्फ नाम ही तो लिखा है पेप्सोडेंट, नाम ही तो लिखा है वैसलीन, कोई और लिख सकता है? नहीं। पॉन्ड्स नाम ही तो लिख दिया। सर क्या सारे के सारे लेडीज प्रोडक्ट्स हैं? कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं। अगर हम लोग कहें कोई वेल नोन ट्रेडमार्क, कोई ऐसा ट्रेडमार्क है जो चाहे रजिस्टर्ड भी ना हो पर इतना ज्यादा पॉपुलर है। सर जैसे ही मैंने ये बताया, ये लिखा और मैंने बोला शूज पे आता है, आप लोग फटाफट से समझ गए कि क्या है ये। सर ये तो शूज पे आता है, नाइकी है, हाँ फटाफट से समझ में आ गया। अब ये क्या है? वेल नोन ट्रेडमार्क इसे कहते हैं, ठीक है। रिलायंस वालों का लोगो है क्या? रिलायंस वाले तो सीधा तरीके से रिलायंस लिखते हैं, दैट्स इट. टाटा भी ऐसे ही करता है, महिंद्रा भी ऐसे ही करता है। सर महिंद्रा तो एम बनाता है गाड़ी पे, टाटा का टी बनता है, हाँ ठीक है टी बनता है, बट एक्चुअली में वो तो स्टेयरिंग पे कर देते हैं ना उसको। चलो ठीक है, ठीक है, आपने कहा तो मान लिया। अगली बात पे आता हूं। अगली बात आती है कॉपीराइट की। अब ये कॉपीराइट, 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 बहुत सारे यूट्यूबर्स कॉपीराइट कॉपीराइट करते रहते हैं। हाँ ऐसा तो हमने सुना है कि यूट्यूबर कहता है कि भाई ये कॉपीराइट है, वो कॉपीराइट है, मेरे पे कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगी, मैं गाना नहीं चला सकता। या फिर किसी यूट्यूबर ने ये भी बोला होगा कि हमारी वीडियो कोई और चैनल पे अपलोडेड थी, भाई मैंने तो कॉपीराइट स्ट्राइक मार दी। ओह ऐसा था क्या? हाँ। अब ये कॉपीराइट है क्या? कॉपीराइट हमेशा मिलता है आपको आर्टिस्टिक वर्क पर। दृश्यम टू देख, दृश्यम टू, टू देखी है किसी ने? ट्यू बोल रहा हूं मैं अभी, दृश्यम टू, दृश्यम टू देख के आया कोई? उसमें विजय सालगांवकर क्या करता है, अपनी बुक लिखता है फिल्म बनाने के लिए और उस बुक पे कॉपीराइट ले लेता है ताकि उसकी स्टोरी कोई चोरी ना कर पाए। हाँ, यही तो होगा ना सर, यही तो हुआ। तो यहां भी अगर मैं आपको कोई भी बंदे की बात बताऊं यार, चाहे आपने कपिल शर्मा शो देखा हो, चाहे या तो फिर आपको मैं कहूं कि आपने हनी पाजी का ये वाला गाना सुना हो, या मैं कहूं कि आपने एनिमल मूवी देखी हो, इन सब लोगों ने क्या किया है, इन सब लोगों ने कॉपीराइट ले लिया। They have copyright, और इनके कॉपीराइट के चलते ही मैं इन चीजों को क्लास में नहीं चला सकता हूं। स्ट्रेट अवे मना है, अगर चला दी तो सर कॉपीराइट स्ट्राइक हो जाएगी, चैनल टेक डाउन हो जाएगा पूरा। ऐसा क्या? जी हाँ, जी हाँ। अब एक और बात को समझते हैं सर, एक बात बताओ, ये कॉपीराइट अगर मैंने कहा ये यो यो हनी सिंह, यो यो हनी सिंह ने अगर कॉपीराइट ले लिया है तो ये कॉपीराइट कितने टाइम के लिए मिलता है? कॉपीराइट मिलता है आपको life time of author plus sixty years after death. आपके मतलब जब जिंदगी नहीं रहेगी उसके भी साठ साल बाद तक कॉपीराइट इनके पास रहेगा। तो मैं अगर कहूं कि यार कोई मैं बहुत पुराना गाना चलाना गा, गाना चलाना चाहता हूं, मैं वो भी नहीं चला सकता। सर क्या चला सकते हो? अपनी पीडब्ल्यू की वीडियोस चला सकता हूं। अच्छा सर इंस्टाग्राम वगैरह पे ठीक है, वो तो पॉपुलैरिटी गेन करने के लिए है, वहां कोई दिक्कत नहीं है, but YouTube is a different platform, यहां पर ऐसा नहीं होता, किसी को भी आप नहीं देखोगे ऐसा करते हुए। तो सर गाना नहीं चलेगा? नहीं यार, गाना तुम लोग अपने यहाँ चला लो, क्लास खत्म हो जाएगी थोड़ी देर में, बस फिर चला लेना। अब हम बात करते हैं जियोग्राफिकल इंडिकेशन ऑफ गुड्स के बारे में। आपने बहुत बार देखा होगा जगह जगह पे लिखा होता है made in China, made in China, made in China, made in India. क्या ये जियोग्राफिकल इंडिकेशन है? नहीं, ये सिर्फ कंट्री ऑफ ओरिजिन है, आया कहां से है। जियोग्राफिकल इंडिकेशन क्या होता है इसको समझते हैं, बट इससे पहले एक बार दिखाता हूं कि हम कहां तक पहुंचे हैं। हम कहां तक पहुंचे हैं सर, मतलब आप ये रहे सर, ये क्या है? ये आपकी intellectual property के सारी इंफॉर्मेशन है। क्विक इंफॉर्मेशन नहीं, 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 आप डिजाइन, आप पेटेंट पे हो, चलो पेटेंट पे ले चलते हैं आपको। कॉम्प्रिहेंसिव सर्विसेज, पेटेंट ग्रांट कैसे किया जाता है, पेटेंट आपको मिलेगा कैसे, और पेटेंट को फाइल करने का प्रोसेस क्या है, ये सब हम लोग क्लास में पढ़ेंगे। सर अकॉर्डिंगली ऐसे ही अगर मैं कहता हूं कि भाई इस फंडे को थोड़ा सा चेंज करते हैं, ठीक है, इस फंडे को थोड़ा सा चेंज करते हैं और हम लोग पीछे आकर बात करते हैं डिजाइन के बारे में या ट्रेडमार्क के बारे में। तो ऐसे ही ट्रेडमार्क कैसे फाइल होता है? अगर मान लो आपने कोई ट्रेडमार्क बनाया, चलो मैं अपने लिए ट्रेडमार्क बना लेता हूं, सीधा सीधा डी और एम लिखता हूं, और मैंने कहा दिव्य मिगलानी, ये ट्रेडमार्क ले लेते हैं यार अपन।
भाई ये ट्रेडमार्क ले लेते हैं, तो क्या वो ट्रेडमार्क लिया जा सकता है? वो ट्रेडमार्क और किसी ने तो नहीं लिया, सॉरी। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको सर सर्च कर सकते हैं और देख सकते हैं कि जो ट्रेडमार्क आप लेने जा रहे हो क्या वो ऑलरेडी किसी ने लिया है। आप ट्रेडमार्क गुड्स पे ले रहे हो या सर्विसेज पे। मैंने आईफोन को बोला, मैंने कहा यार तू एक काम कर देना, तेरा तो आईफोन है, सेब तेरे पास है, तू रख ले, मेरे को दे दे, मैं कुछ और बेच लूंगा, मैं कपड़े बेच लूंगा एप्पल के। चल सकता है ऐसा? नहीं, वेल नोन ट्रेडमार्क है। तो ये वही चीजें हैं, ये सारी चीजें प्रैक्टिकल नेचर की, भाई टॉपिक पे पहुंच के सब बारे में बात करेंगे और हमारे क्या क्या एग्रीमेंट्स किस किस के साथ है। एक और बात पे आता हूं सर, अब हम बात कर रहे थे अब अबाउट जियोग्राफिकल इंडिकेशन। अब ये जीआई क्या है यार? हमने made in China, made in India, made in China, made in India, ये तो बहुत बार देख लिया। जियोग्राफिकल इंडिकेशंस की अगर मैं बात करूं तो गुड्स क्लासिफिकेशन, एफएक्यूज नहीं, गुड्स क्लासिफिकेशन पर भी ये चीज़ नहीं आती है वैसे, पर देख लेते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स पे तो वैसे नहीं दिखाना चाहिए इसको ये, पर हमारे यहाँ पर कौन सी चीज़ फेमस है ये स्ट्रेट अवे उन चीज़ों पे होता है। देर आर 45 क्लासेस, छोड़ भाई इसको, ये नहीं चाहिए हमारे को, ये इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए। एक मिनट रुको बेटा, एक मिनट रुको। क्विक इन्फॉर्मेशन, क्विक इन्फॉर्मेशन के अंदर filing of application, classification of registered geographical indications. अब मैं आपको बताता हूं कि इंडिया में कौन कौन सी, अच्छा इंडिया में फेमस क्या है, जो जो चीजें फेमस हैं उन सारी फेमस चीजों को हम जियोग्राफिकल इंडिकेशन के नाम से जानते हैं। सर जैसे कि, जैसे कि बेटा बस पांच दस मिनट और यार, पांच दस मिनट और मेरी बात सुन ले फिर पक्का बात तो समझो ना यार। जैसे कि दार्जिलिंग की चाय, हाँ ये तो फेमस है सर, हाँ। अन्नामुला कन्नड़ी, ये पता नहीं क्या होता है पर फेमस है। ऐसे ही हैंडीक्राफ्ट्स, ये भी फेमस है। उसके बाद और चीज़ें चलें, थोड़ा और चले, जैसे ये मैसूर का सैंडल सोप, ये भी जियोग्राफिकल इंडिकेशन है। क्या सर फिर कुछ मार्च में रजिस्टर हुए, ऐसे चलते चलते बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारी फेमस है। ऐसा क्या? <clears throat> हाँ जी, पाँच दस मिनट बेटा, बस खत्म होने वाला है यार, चैप्टर खत्म, खेल खत्म। सर पोकली राइस और हैंडीक्राफ्ट, हैंडीक्राफ्ट यार कोई खाने पीने के आइटम नहीं बता रहा है क्या? इतने सारे हैं क्या? हाँ, अगर मैं लेटेस्ट वाले पे आपको ले आऊँ, जो लेटेस्ट में हमारे यहाँ पर रजिस्टर हुआ है, ये वो सारी चीज़ें हैं और बिलोंगिंग टू ये कौन सी जगह की हैं ये भी आपके सामने है। कोई तमिलनाडु से है, कोई राजस्थान से है, कोई महाराष्ट्र से है, तो बच्चे अपना अपना देख सकते हैं कि भाई हमारे यहाँ पे कौन सी चीज़ रजिस्टर्ड है। ठीक है, चलो सर फिलहाल कोई बात नहीं, आपको लग रहा है सर नहीं ज़्यादा हो रहा है ये, ठीक है। अब अगली बात मैं फटाफट से एक चीज, एक दो चीज़ें और बता देता हूँ, फिर रैप अप करते हैं बेटा। ए पता नहीं कितनी देर पढ़ाओगे, थक गए हम, सुबह से बैठे हैं, पता है आपको? अच्छा <laughs> सुबह से बैठे हैं। अब बात आती है आखिरी में डिज़ाइंस की। सर डिज़ाइन क्या होता है? डिज़ाइन का तरीका होता है, यानी कि जो आपका पैटर्न है, जो तरीका है, जो शेप है, जो कॉन्फ़िगरेशन है, जिस तरीके से आईफोन आता है वो सेम तरीके से कोई और कंपनी क्यों नहीं बना देती सेम डिज़ाइन?
सर सेम डिजाइन, हाँ नहीं पता। जिस तरीके से अब आपने देखा कि मारुति की जो गाड़ी आती है सेम गाड़ी टोयोटा में भी आती है, कैसे? सेम डिजाइन कॉपी तो कर रहा है। हाँ सर ये तो बात ठीक है। अब अगर यही मैं बात एक और तरीके से करता हूं, एक और तरीके से एक और बात को समझते हैं। सर अगर किसी कंपनी ने फोन बनाया, छोड़ो किसी ने स्कूटी बनाई, सेम डिजाइन दूसरी कंपनी को नहीं बना लेती? फोन की तो बात अलग है, नहीं बनाते सर। सेम डिजाइन कैसे कॉपी कर सकते हैं? किसी और का डिजाइन है, मर्सिडीज की गाड़ी बन रही है, वो वो क्यों नहीं बना लेता मारुति वाला? नहीं बना सकता, टोयोटा की क्यों बना रहा है? सर एग्रीमेंट है ना, डिजाइन यूज करने की परमिशन दे दी उसको। अच्छा अच्छा, तो डिजाइन है क्या? कह रहा है कोई भी शेप, कॉन्फ़िगरेशन, कोई भी सर्विस पैटर्न, कोई भी कटन, कोई भी चीज को लाइनें वाइनें खींच के बना दो सर, कोई भी कॉम्बिनेशन डिजाइन बन जाएगा। अगर आपका रजिस्टर्ड नहीं हुआ, अगर रजिस्टर्ड नहीं हुआ तो आपको दे देंगे ना सर, क्या दिक्कत है? कहाँ है आई कॉल अभी, कहाँ है? बंद <laughs> बंद। देखो सिमिलैरिटी में और आइडेंटिकल में फर्क होता है बेटा, है ना। सिमिलैरिटी में अब डिजाइन क्या होता है, ड्यूरेशन कितनी है, पब्लिकेशन कैसे होगा, कैसे आपको मिलेगा, ये सारी बात होगी। और यहां पर हम लोग डिजाइन के बारे में भी बात करेंगे। और किधर गया, यही तो रहा यार, ये तो जीआईस का है, ये तो जीआईस का है, हमने डिजाइन के बारे में बात करनी थी। नहीं, वो अगले टैब पे खुल गया शायद। Press information, GIs, about us, DIPP, नहीं, क्विक इंफॉर्मेशन में ये मुझे फिर से वही दिखा देगा, नहीं, about us, vision and vision, यहाँ पहुँच गए ना, आईपीपी इंडिया, यहाँ से थोड़ा सा इसको हटाते हैं, Rajiv Gandhi training and courses, नहीं यार, वीपो पे भी नहीं आना था मुझे, वेबिनार पे भी नहीं आना था, ट्रेनिंग एंड कोर्सेज पे भी नहीं आना था। कोई बात नहीं, रहने देता हूँ। अभी मेरा शायद वो पेज पर्टिकुलरली लोड नहीं हो रहा है, इसी वजह से थोड़ा सा इशू आ रहा है, कोई बात नहीं। अच्छा मुझे ये बताओ सर, अब ये सारी चीज़ें हम लोग कवर करने वाले हैं। हाँ हाँ हाँ, और बताओ थक गए क्या तुम लोग? थक गए क्या? बच्चे ने कहा सर छुट्टी कर देते हैं, क्यों? अच्छा किसी को कुछ पूछना है अभी? अच्छा दो तीन चीज़ें मैं बताना अभी भी रह गई हैं, वो भी बता देता हूँ फटाफट से। तो नहीं तो तुम लोगों को कुछ पूछना है तो यार अपना डाउट पूछ लो फटाफट से, फिर रैप अप करेंगे पक्का। दो चार मिनट में किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकता है। बेटा 20% of the portion is going to be MCQ, जिसके लिए क्वेश्चन बैंक भी है, डीपीपीज भी है, and 80% portion will be descriptive. Sir MCQ मतलब जैसे बच्चन साहब आते हैं बताते हैं कौन बनेगा करोड़पति, देवियों और सज्जनों, चार ऑप्शन होंगे। ये वेबसाइट कहां से पता चलती है सर? अरे यार यही तो फर्क है ना मेरे में और बाकियों में। वेबसाइट कहाँ से पता चलती है ये हमारे को सब पता है। कौन सी वेबसाइट से स्टडी मटेरियल का कौन सा पोर्शन आया है मैं ये भी दिखा सकता हूं तुम्हारे को। मतलब आप ये बता दोगे कि इंस्टीट्यूट की स्टडी मटेरियल में जो लिखा है वो कहां से आया, हाँ मैच करवा दूंगा एक एक वर्ड कि ये वहां से लेकर आए हैं, ये वो सरकारी स्कीम है जो आपको पढ़ाई जा रही है। ओ हिडन टैलेंट है यार, ये हिडन टैलेंट है, कमाल है। तुम लोग कह रहे हो आपने वो कर दिया। अभी इसके लिए बेटा नो नेगेटिव मार्किंग ध्यान रखना, अभी तक कोई नेगेटिव मार्किंग सुनने को नहीं मिली है। अगर आपको सीएमएसएल इंटरेस्टिंग लगा तो बिलीव मी ये उससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। अच्छा सर फेमा एक बार वापस, सारा सात चैप्टर हैं, अगली क्लास से फेमा ही शुरू कर रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा क्योंकि आप एक अच्छे cs हैं इसलिए आप टीचर हैं, ओके थैंक यू, क्या बात है, क्या बात है। अच्छा देखो अभी डिस्क्रिप्टिव की हम लोग बात कर रहे थे, तो डिस्क्रिप्टिव में क्या है सर, आंसर लिखना नहीं आता, अरे कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आंसर राइटिंग मेरी क्लास के अंदर ही होगी भाई, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी हम लोग यहीं करेंगे। ऐसा क्या? हाँ सर चैप्टर 20 तक आते आते चैप्टर 1 भूल गया, यहाँ पे ही हो सकता है बस ये, वैसे नहीं होगा क्योंकि याद करने के तरीके हैं, याद करने के तरीके हैं, वो याद करने के तरीके मैंने अभी नहीं बताए। किसी भी चीज़ को जब हम पढ़ते हैं तो ज़रूरी नहीं होता सारी चीज़ों को ध्यान रखना। अगर आप कोई भी मूवी देखते हो तो आपको वो पूरी मूवी याद नहीं रहती, पर उस मूवी में से कुछ कुछ बातें याद रहती हैं। हाँ ऐसा ही होता है। तो ऐसे अगर इंस्टीट्यूट की बुक 700 पेजेस की आती है, सर 550 की है, 150 पन्ने की अमेंडमेंट आ चुकी है बेटा दिसंबर वालों के लिए। ऐसा क्या? हाँ, और स्मार्ट बच्चा मेरे साथ वो है जिसको पुराना भी पता है, जिसको नया भी पता है, और जिसको सिर्फ पुराना पता है नया नहीं पता, तो दिक्कत आ जाएगी जब चैप्टर पढ़ेंगे। अरे यार देखो डिफरेंस कैसे क्रिएट होगा, है ना, डिफरेंस कैसे क्रिएट होगा? डिफरेंस ऐसे क्रिएट होता है जब हम लोग बात करते हैं कि भाई अगर कोई तुम्हारे को दोस्त मिल गया, उसने बोला कि यार ऐसे ऐसे मैंने तो पढ़ा था, आप बताओ ये पुराना था ये नया है, तुझे सिर्फ पुराना पता है, ओ है ना, तब की बात है। डीपीपी नहीं मिल रही, अभी कहां भेजी है मैंने, अभी चैप्टर तो पढ़ाने दे मेरे को यार, डीपीपी कैसे भेज दूं अभी, डीपीपी कैसे भेज दूं बेटा, चैप्टर में तो आने दे पहले। मान लिया तुम लोग स्मार्ट हो, मान लिया तुम लोग तेज हो, energetic explanation sir, thank you so much. अरे एनर्जी तो बराबर रखनी पड़ेगी यार, कमाल है, थकना नहीं है एकदम, अलाउड नहीं है। किसी को कोई डाउट, किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई परेशानी?
सर वो डाउट आए तो, डाउट आए तो मैं हूं ना यहाँ पे, डाउट नहीं आएगा। डाउट क्यों नहीं आएगा? क्योंकि मेरा वो डाउट का हो चुका है ब्रेकअप, मेरे को डाउट पसंद ही नहीं था। ऐसा क्या, मैंने उससे कर लिया ब्रेकअप, अब उसकी और मेरी लड़ाई है, जहां वो है वहां, जहां जहां मैं जाऊंगा डाउट वहां से भाग जाएगा। सर JIGL की बात कर रहे थे, JIGL की DPP कौन सी आई है? उसमें भी तो अभी मैंने बेसिक क्लास ही ली है, जस्ट अबाउट JIGL। पहला चैप्टर शुरू करेंगे मंडे को सुबह साढ़े आठ बजे, तो स्ट्रेट अवे आपके पास DPP भी आ जाएगी। अच्छा ओके ठीक है, टेंशन नहीं लेने का, कॉन्सेप्ट समझने का, कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है and it is very important. Concept समझते चलोगे, अगर क्रिस्टल क्लियर चीज़ें एकदम आ जाती है ना तो फटाफट से याद रहता है सब। सर और पेपर वेपर भी करेंगे? हाँ, पिछले दस साल के पेपर हम लोग यहीं क्लासरूम के अंदर करेंगे, हमेशा से ही साथ में लेकर चलता हूं मैं पिछले दस साल के पेपर। <laughs> कह रहे बाय बाय कर दो सर, अब बस कुछ नहीं पूछना हमारे को। <laughs> कुछ नहीं पूछना, बाय बाय करें फिर पक्का? बोलो बेटा। अच्छा एक बार बता दो, किसी को कुछ नहीं पूछना तो बाय बाय करते हैं। जिन लोगों ने JIGL की क्लास नहीं देखी वो भी देख सकते हो, जिन लोगों ने CMSL की नहीं देखी वो भी देख सकते हो। अच्छा कह रहे कोई होमवर्क, होमवर्क यही है, जॉली LLB वन देख लेना और जॉली LLB टू देख लेना, ये होमवर्क है। यही होमवर्क देते हो आप मेरी क्लास में, हमेशा यही होमवर्क होता है बेटा, मेरा मेथड ही यही है, मेरा मेथड ही यही है शुरू से पढ़ाने का कि मैं पढ़ाऊंगा मूवी बेस पे तो यही पता होना चाहिए। हाँ ठीक है ठीक है, bye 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 bye, I got it, समझ गया मैं, तुम लोगों को कोई डाउट नहीं है। ठीक है, thank you so much for your time. मिलते हैं जल्दी से अगली क्लास में जो कि होने वाली है मंडे को JIGL फिर से। स्टे ट्यून्ड, संडे है, एंजॉय करो। अब मंडे को मिलते हैं, बाय बाय।